हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका CIVILS EDUCATION में। उम्मीद करते हैं आप लोगों की पढ़ाई बढ़िया चल रही होगी UPPCS RO ARO के लिए। ठीक है, आइए फिर कर लेते हैं, क्वेश्चंस कर लेते हैं। 26 देखें, यहाँ पे क्वेश्चन पूछा है, मूलाभ मेघ जो है इसको मदर ऑफ पर्ल क्लाउड कहा जाता है। पूछा गया है वायुमंडल की किस संरचना में ये पाए जाते हैं। ऑप्शंस आपके सामने है, ये ट्रोपोस्फीयर लिखा है, ये स्ट्रेटोस्फीयर लिखा है, ये आइनोस्फीयर लिखा है और ये एक्सोस्फीयर लिखा है। आप लोगों ने एक चीज़ पढ़ी होगी पीएससी, ठीक है, पब्लिक सर्विस कमीशन नहीं, ये पोलर स्ट्रेटोस्फेरिक क्लाउड्स की बात कर रहा हूँ, ठीक है। इनका दूसरा नाम भी है नेक्रियस, इसके नाम से ये क्वेश्चन पूछा जाता है नेक्रियस। ऑप्शन में हो सकता था कि नेक्रियस के बारे में पूछा जाता, बट यहाँ पर लेयर के बारे में पूछा गया है, तो ये दोनों फैक्ट याद रखना है। ये जो मदर ऑफ पर्ल क्लाउड्स होता है ये पीएससीज होते हैं, ठीक है, पोलर स्ट्रेटोस्फेरिक क्लाउड्स होते हैं, और ये इनका दूसरा नाम नेक्रियस है। और इनकी, इनकी जो एस्टेब्लिशमेंट है ये कहाँ पे ये बनते हैं, ये पाए जाते हैं समताप मंडल में, स्ट्रेटोस्फीयर में, ठीक है। बी ऑप्शन यहाँ पे सही है। इनको ऐसी संज्ञा क्यों दी गई है मदर ऑफ पर्ल क्लाउड्स? इनकी एक खास विशेषता होती है कलर चेंज करने की, ठीक है। तो ये भी विशेषता आपको इनकी करेक्टरिस्टिक्स जो है, आ, change of colour, colour change करने की जो विशेषता है ये भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। कलर चेंज लिख दे रहा हूँ मैं, कलर चेंज। चलिए, हो सकता है यही पूछ ले कि कलर चेंज, आ, ऐसे कौन से बादल हैं जो कलर चेंज करते हैं, तो आपको ये नेक्रियस दिख जाएगा, तो लगा देना। अब क्वेश्चन एज इट इज तो नहीं पूछा जाता ना। 27 देखें, देखें स्टेटमेंट का क्वेश्चन है, मिशिगन झील पूर्णतः यूएसए में स्थित है, ठीक है, ये मिशिगन लेक हो गया। टिटिकाका लेक जो है ये बोलीविया और पेरू की सीमा पर स्थित है। आपने मैपिंग तो अच्छे से की होगी, PCS के स्टूडेंट्स हैं तो उम्मीद करते हैं कि की होगी, और नहीं की है तो कोई बात नहीं, अभी मैप खोलिए और जो जो स्टेटमेंट में लिखा है उनको देखिए। एक मिनट ज़्यादा लगेगा लेकिन हमेशा के लिए दिमाग में उतर जाएगा। फिनलैंड को झीलों की वाटिका कहा जाता है। देखिए इसमें क्या गलत है क्या सही है। आप लोग मैप खोलिए और नॉर्थ अमेरिका का मैप देखिए, वहाँ पे आपको 5 ग्रेट लेक्स दिखेंगी। 5 ग्रेट लेक्स कौन कौन से पढ़ते हैं हम लोग? सीक्वेंस से पढ़ते हैं, सीक्वेंस में क्वेश्चन पूछा जाता है। वेस्ट से ईस्ट का सीक्वेंस पूछा जाता है, ईस्ट से वेस्ट का सीक्वेंस पूछा जाता है। ये भी पूछा जाता है कि कौन सी लेक सिर्फ यूएसए में है, कौन सी बॉर्डर लेक्स हैं, यानी कनाडा और यूएसए को कौन कौन सी लेक्स बॉर्डर करती हैं, bordering, bordering states, bordering states भी पूछ लेता है। उन लेक्स के बॉर्डर पर जो जो वहाँ की जो इंपॉर्टेंट सिटीज़ हैं वो लोकेटेड हैं, वो भी पूछा जाता है। तो एक नज़र इनको देखिए, ठीक है, 5 ग्रेट लेक्स के बारे में सारी चीज़ें देखिए। अगर आप लोगों ने मैप खोल लिया होगा तो आपको पहले सुपीरियर दिख रही होगी, फिर मिशिगन दिख रही होगी। मैं वेस्ट से ईस्ट चल रहा हूँ, ठीक है, मिस-, अ, सुपीरियर, मिशिगन, इसके बाद आपको हुरोन दिखेगा, फिर एरी दिखेगा, फिर ओंटारियो। ये 5 लेक्स आपको दिखेंगी, जिसमें से ये जो मिशिगन लेक है ये यूएसए में लाई करती है, ठीक है, ये पूरी की पूरी यूएसए में लाई करती है। बाकी जो 4 लेक्स हैं ये बॉर्डर पे हैं यूएसए और कनाडा की। क्लियर है, यानी पहली बात सही लिखी है। दूसरी बात भी सही लिखी है, टिटिकाका झील बोलीविया और पेरू की सीमा पर स्थित है। मैप खोलिए, नॉर्थ अमेरिका कॉन्टिनेंट खोलिए, सॉरी साउथ अमेरिका कॉन्टिनेंट खोलिए, टिटिकाका लेक आपको दिख जाएगी बोलीविया और पेरू की बॉर्डर पे। सेकंड ऑप्शन भी सही है। फिनलैंड ठीक है, आसान आसान है इफेक्ट, झीलों की वाटिका कहा जाता है यहाँ पे, तो मतलब ऐसा बोला जाता है कि हर एक किलोमीटर पे ही यहाँ पे झील दिख जाती है ना, पौने दो लाख झीलें हैं इस फिनलैंड में, और कितना कितना छोटा सा ये कंट्री है, बहुत बड़ा थोड़ी ना एरिया में, है ना। तो यहाँ पे गलत तो कोई नहीं है, गलत पूछा था तो डी ऑप्शन यहाँ पे हो जाएगा सही। देखें ट्वेंटी एट, निम्नलिखित में से किस देश की राजधानी गरजती चालीसा हवाओं के मार्ग में पड़ती है? गरजती चालीसा का मतलब है ये रोरिंग फोर्टीज़ के बारे में पूछ रहे हैं, ठीक है, roaring forties. Geography pressure belt पढ़ी है ना, प्रेशर बेल्ट कुछ याद आ रहा है? और ये रोरिंग फोर्टीज़ जो विंड है ये दरअसल है कौन सी विंड? ये ट्रेड ही विंड ही तो है, है ना, ट्रेड विंड है, व्यापारिक विंड है। होमवर्क है आपका यहाँ पे बताइएगा, ठीक है, दोनों हेमिस्फीयर में, दोनों हेमिस्फीयर में इनकी डायरेक्शन बताइएगा कैसे होती है, ठीक है। यहाँ पे पूछा है कि ये जो गरजता, गरजती, गरजती चालीसा हवाओं के मार्ग में कौन सी कैपिटल पड़ती है? ध्यान रखना है न्यूजीलैंड, न्यूजीलैंड की कैपिटल क्या है? वेलिंगटन, ठीक है, वेलिंगटन, ये ऑप्शन यहाँ पे राइट हो जाएगा। देखें ट्वेंटी नाइन, निम्नलिखित में से कौन अन्य तीनों की तुलना में सबसे कम सूर्य के प्रकाश को परावर्तित करता है? अपने ज्योग्राफी में एक टर्म पढ़ा है एल्बिडो, है ना। एल्बिडो क्या होता है? एल्बिडो होता है परावर्तन करने की क्षमता किसी वस्तु की, और ये वस्तु कुछ भी हो सकती है, ये वस्तु कपड़ा हो सकता है, ये वस्तु पत्थर हो सकता है, ये बर्फ भी हो सकता है, है ना, ये महासागर हो सकते हैं, ये वस्तु फॉरेस्ट हो सकती है, ये डेजर्ट हो सकती है, ठीक है, इसके अलावा आपकी स्किन हो सकती है, ठीक है। यानी जो भी फिजिकल चीज़ है पृथ्वी पर वो सब कुछ हो सकता है, क्योंकि सब पे प्रकाश पड़ रहा है और सबकी अलग अलग क्षमता है प्रकाश को रिफ्लेक्ट करने की। तो जिस वस्तु की क्षमता ज़्यादा है उसे बोला जाता है एल्बिडो ज़्यादा है, और जिस वस्तु की परावर्तन की क्षमता कम है यानी रिफ्लेक्ट वो कर ही नहीं पा रही है तो एल्बिडो उसका कम है, ठीक है, इतनी सी बात है। अब देखिए आप हिम टोपियों के बारे में समझते हैं, यानी जो जितनी चिकनी सरफेस रहती है उसका एल्बिडो ज़्यादा रहता है, यानी चिकनी सरफेस जो है ना वो सन की रेस को रिफ्लेक्ट ठीक ठाक कर देता है, अच्छी मात्रा में कर देता है, इसलिए वो कहा जाता है कि एल्बिडो ज़्यादा है। और जितनी सरफेस उबड़ खाबड़ रहेगी, है ना, रफ रहेगी, उसका एल्बिडो कम रहता है। एल्बिडो कम रहने का मतलब है कि वो परावर्तन नहीं कर पा रहा है, वो सरफेस परावर्तन नहीं कर पा रही है। तो आपने उबड़ खाबड़ जगह देखी, चिकनी जगह देख ली, गहराई वाली अगर बात करें तो जब गहराई पे जाएंगे तो फिर कैसे रिफ्लेक्ट होगा चीज़ें, नहीं हो पाएगा ना, रेज रिफ्लेक्ट हो ही नहीं पाएंगी, एब्जॉर्ब हो जाएगा गहराई पे। तो, तो देखिए यहाँ पे ऑप्शन में देखिए प्रवाल सागर जो है, ठीक है, यहाँ पे एल्बिडो आपको ज़्यादा दिख रहा है, हेमटोपिया ये तो सबसे ज़्यादा है, यहाँ पे एल्बिडो सबसे ज़्यादा रिफ्लेक्शन हो रहा है, है ना, सनरेज का। रेतीले मरुस्थल यहाँ पे भी ये जो है एल्बिडो ज़्यादा है कंपेरेटिवली, क्योंकि ये ऑप्शन में हम लोग यहाँ पे गहराई देख रहे हैं ना, गहरे महासागर लिखा है, तो यहाँ से गहरे महासागर से सूर्य का प्रकाश का परावर्तन सबसे कम होगा, ठीक है, ये ऑप्शन यहाँ पे सही है। यहाँ पर ये कह लीजिए कि गहरे महासागर का एल्बिडो क्या हो जाएगा, कम होता है। क्लियर है। चलिए थर्टी देखिए, ट्राइब्स हैं उनसे संबंधित क्षेत्र हैं, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, हमेशा आता है ज्योग्राफी से, ट्राइब से क्वेश्चन हमेशा आता है। देखें सेमांग ये जो जनजाति है ये मलेशिया की है, ये मलेशिया की है, तो ये गलत हो गया, न्यूजीलैंड लिखा है सामने। माओरी, माओरी जो ट्राइब है ये बिलोंग करती है न्यूजीलैंड से, ठीक है, तो इसको इस तरीके से होना चाहिए था, लेकिन यहाँ पे कॉम्बिनेशन नहीं है ना, यहाँ पे बस बताना है कौन सा सही सुमेलित है, तो यहाँ पे मार्क भी कर दे रहा हूँ। माओरी न्यूजीलैंड की है, सेमांग मलेशिया की है, क्लियर है। बोरो यहाँ पे सही मैच है, बोरो ब्राजील की ट्राइब है, बंतू श्रीलंका की नहीं है, बंतु ये भी अफ्रीकन अफ्रीकन ट्राइब है, ठीक है, अफ्रीकन ट्राइब है। तो यहाँ पे सही कौन सा मैच है? सी ऑप्शन यहाँ पे राइट है। यहाँ पे देखिए आप लोग थोड़ा गूगल कर लीजिएगा, मुझे समय मिलेगा मैं ट्राइब वाला मैप लगा दूंगा, तो जितना इंपॉर्टेंट जो ट्राइब्स होती हैं वो आपको दिख जाएंगी एक साथ। नहीं लगा पाया तो यार आप लोग खुद से किया कीजिए, ठीक है, गूगल किया कीजिए। टेस्ट सीरीज अगर देखते हैं तो, अगर ठीक से करते हैं तो या तो मैप उठाइए या फिर गूगल कीजिए, ठीक है। मैप पे भी जो आपके पास है ऑक्सफोर्ड का, उस पर भी ट्राइब्स के बारे में जानकारी है, आपको एक साथ मिल जाएंगी। तो उनको उनको क्लोजली आप ऑब्जर्व कीजिए और देखिए, लोकेशन वाइज देखिए। नहीं तो यहाँ पे सीमांग की जगह मलेशिया लिखा है, मैं इंडोनेशिया लिख दूंगा और आपने अभी पढ़ा मलेशिया, ठीक है, अभी याद रहेगा, एक घंटे याद रहेगा, दो घंटे याद रहेगा, शाम तक भूल जाएगा, ठीक है, शाम तक इंडोनेशिया भी माइंड में आने लगेगा, ठीक है। तो ये चीज़ें करना कीजिए। नेक्स्ट कीजिए थर्टी वन। थर्टी वन में भारतीय संविधान में राज्य के नीति निर्देशक तत्वों के बारे में बताइए। डीपीएसपी पूछ रहे हैं, ठीक है, डीपीएसपी का जिक्र जल्दी से बताइए भारतीय संविधान में कहाँ पे है? भारतीय संविधान में पार्ट नंबर फोर में है और आर्टिकल छत्तीस से फिफ्टी वन, यही पढ़ते हैं, ठीक है। पहली बात है, भारतीय सॉरी संविधान निर्माताओं ने यह विचार नाइनटीन थर्टी सेवन में निर्मित आयरलैंड के संविधान से लिया, ठीक है। डीपीएसपी के जो प्रोविजन लिए गए वो आयरलैंड से लिए गए, ये फैक्ट हम लोग पढ़ते हैं, पहली बात, ठीक है। दूसरी बात है, आयरलैंड के संविधान में से अमेरिका के संविधान से ग्रहण किया गया था। ये फैक्ट देखिए कितना सही है। अभी तक तो कुछ नहीं पूछे जाते हैं ना कि भारत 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 ने प्रोविजन जो हैं वो कहाँ से लिए हैं। अब तो ये भी पूछा जा रहा है कि भारत ने जहाँ से लिए हैं उस देश ने कहाँ से लिए हैं। तो यहाँ पे ध्यान रखना, आयरलैंड के संविधान में ये जो डीपीएसपी का जिक्र है ये अमेरिका के कॉन्स्टिट्यूशन से नहीं लिए गए थे, ये स्पेन के कॉन्स्टिट्यूशन से लिए गए थे, ठीक है। स्पेन रहेगा यहाँ पे अमेरिका की जगह। दूसरी बात गलत है, पहली बात सही है। यहाँ पे गलत बताना था तो केवल टू हो जाएगा। देखें थर्टी टू, कथन कारण, आपात की उद्घोषणा के राजनीतिक तंत्र पर तीव्र और दूरगामी प्रभाव पड़ते हैं। ये सारी चीज़ें हम लोगों ने बहुत अच्छे से पढ़ रखी हैं, ठीक है, पुराने टेस्टों में, उनको ठीक से देखिए आप लोग। आर्टिकल के प्रोविजन हम लोग थ्री फिफ्टी टू पढ़ते हैं, थ्री फिफ्टी सिक्स पढ़ते हैं और थ्री सिक्सटी पढ़ते हैं, है ना, और इन बिटवीन भी पढ़ते हैं। मैंने आप लोगों से पहले भी बोला है कि ये जो तीन आर्टिकल हैं ये बहुत कॉमन आर्टिकल हैं, सभी को पता है। आपको थ्री फिफ्टी थ्री पढ़ना है, थ्री फिफ्टी थ्री पढ़ना है, थ्री फिफ्टी फोर पढ़ना है, इसके अलावा थ्री फिफ्टी सेवन पढ़ना है, थ्री थ्री फिफ्टी एट पढ़ना है, थ्री फिफ्टी नाइन पढ़ना है। ये आर्टिकल भी आपको आना चाहिए। पहली बात सही है, ये जो इफेक्ट बता रहे हैं, दूरगामी प्रभाव बता रहे हैं और ये पॉलिटिकल सिस्टम पर जो इफेक्ट हैं, अल्टीमेटली ये प्रभाव किस पे बताना चाह रहा है, ये सेंट्रल स्टेट रिलेशंस पर बता रहा है, ठीक है। इसी पे अल्टीमेटली पड़ता ही है असर। कारण में यही लिखा है, जब आपातकाल की उद्घोषणा लागू होती है तब केंद्र राज्य के सामान्य संबंधों में मूलभूत परिवर्तन होते हैं, ठीक है। यहाँ पे दोनों बातें सही है, एक्सप्लेन भी कर रहा है। थर्टी थ्री संसद में बजट पारित होने के स्तरों को क्रम अनुसार व्यवस्थित करें। बजट सेशन देखें, बजट सेशन अगर देखे होंगे कभी राज्यसभा टीवी पर या लोकसभा टीवी पर, तो बहुत आसान सा प्रश्न है। सबसे पहले तो ये बताइए कि बजट का जिक्र भारतीय संविधान में है कि नहीं। जिक्र भारतीय संविधान में नहीं है। जिक्र जिस शब्द का है वो शब्द है ए एफ एस, ठीक है, annual annual financial statement, article एक सौ बारह संविधान में पढ़ना, कॉन्स्टिट्यूशन में पढ़ना, बी आर एक्ट में आर्टिकल एक सौ बारह। एक सौ बारह में आमतौर पर हम लोग बोल देते हैं कि बजट का जिक्र है, लेकिन बजट का जिक्र तो है, लेकिन बजट शब्द का जिक्र ना होकर ए एफ एस का जिक्र है, ठीक है।
इसे बोलते हैं वार्षिक वित्तीय विवरण। देखिए यहाँ पे स्टेप बता दीजिए। सबसे पहले होता है बजट का प्रस्तुतिकरण, ठीक है, तो पहले नंबर पे ये आ जाएगा। फिर इसके बाद होती है जनरल डिबेट, आम बहस होती है। इसके बाद आपको विभागीय समितियों द्वारा जांच वाली जो ये बात लिखी है ये तीस, तीसरे नंबर पर रहेगी, ठीक है, ये तीसरे नंबर पर रहेगी, ये तीसरे नंबर पर हो जाएगा। फिर ये जो ग्रांट होते हैं, ग्रांट अनुदान मांग पर मतदान है, चौथे नंबर पर आ जाएगा। और ध्यान रखिए ये जो बिल वाली बात है ये बिल लास्ट स्टेज में होते हैं, ठीक है। इससे पहले विनियोग विधेयक, इसे बोलते हैं अप्रोप्रिएशन बिल, आर्टिकल 117 पढ़ना, ठीक है, तो क्लियर हो गई चीज़ें कि क्या है 117 विनियोग विधेयक का क्या मतलब है। ये फिर दोबारा से बताने का कोई मतलब नहीं है, ठीक है, पुराने टेस्ट आप लोग देखिए उनको तो आपको क्लियर हो जाएगा। फिर लास्ट स्टेज होती है फाइनेंस बिल पारित होना। चलिए एक होमवर्क बताइए जल्दी से, फाइनेंस बिल, फाइनेंस बिल और मनी बिल दोनों में फ़र्क बताइए। तो यहाँ पे सीक्वेंस मिला लेना, पहले नंबर पर दूसरा आ जाएगा, फिर वन हो जाएगा, फिर पाँच हो जाएगा, फिर तीन हो जाएगा, फिर छः, फिर चार, ठीक है। तो बी ऑप्शन यहाँ पर राइट हो जाएगा। पॉज कर लेना वीडियो को और सीख लेना। चलिए नेक्स्ट कीजिए। यहाँ पे थर्टी फोर हाई कोर्ट्स हैं और उनके, उनका स्थापना वर्ष है। इलाहाबाद हाई कोर्ट की स्थापना हुई थी अठारह सौ छियासठ में, ठीक है। हिमाचल प्रदेश 1971, ये करेक्ट है। जम्मू कश्मीर 1928 करेक्ट है। पटना हाई कोर्ट 1916 करेक्ट है। गलत पूछा था तो ये ऑप्शन यहाँ पर राइट हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि अठारह सौ छियासठ की जगह इन्होंने अठारह सौ अड़सठ लिखा हुआ है। देखें थर्टी फाइव वित्त आयोग के संदर्भ में बताइए, फाइनेंस कमीशन, फाइनेंस कमीशन का जिक्र कहाँ पे है? आर्टिकल 280, ठीक है। गठन कौन करता है? प्रेसिडेंट करता है। इस स्टेटमेंट में लिखा भी है, भारत के संविधान में अनुच्छेद 280 के अंतर्गत अर्धन्यायिक निकाय। फिर से कहूँगा पुराने टेस्ट को विजिट कीजिए, अब इन सबको दोबारा बताने की जरूरत नहीं है, ठीक है, जहाँ तक है आप लोगों को आता ही होगा। अर्धन्यायिक निकाय के रूप में वित्त आयोग की व्यवस्था की गई है, पहली बात सही है। इसका गठन राष्ट्रपति द्वारा हर चौथे वर्ष या आवश्यकता अनुसार उस, उससे पहले किया जाता है। चौथे वर्ष लिखा हुआ है, बताइए पाँच वर्ष होता है कि चार वर्ष होता है? गलत है ना ये तो, यहाँ पे पाँच वर्ष होना चाहिए था, गलत हो गया दूसरा स्टेटमेंट, तो केवल एक हो जाएगा। देखें थर्टी सिक्स बोहरा समिति का संबंध किससे है? बताइए, सारे रिपीटेड क्वेश्चंस हैं। ये अपराधियों के बीच, राजनेताओं और अपराधियों के बीच साठगांठ की जांच करने के लिए बहुत पुराना 1993 समिति का गठन किया गया था। यहाँ पे हो जाएगा डी ऑप्शन। थर्टी सेवन में पूछा गया जस्टिस के एस पुट्टास्वामी बनाम भारत संघ बाद का मुख्य उत्पाद बताइए। इनका जो जजमेंट आया था वो किस पे था, बताएं जल्दी से, आसान सा क्वेश्चन है ये। इनका जो डिसीजन था, जजमेंट था, वर्डिक्ट था, ये था आधार, ये मेटा डेटा नहीं हुआ, मेटा है, ठीक है, मेटा डेटा होता है, मेटा डेटा। मेटा डेटा को छः माह से अधिक संग्रहित नहीं किया जा सकता, बी ऑप्शन यहाँ पर राइट है। ये सिक्स मंथ आपको ध्यान रखना है। थर्टी एट में किसी निर्वाचन क्षेत्र से अधिकतम कितने प्रत्याशियों का चुनाव, चुनाव संचालन इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन द्वारा किया जा सकता है? आंसर है सिक्सटी फोर, ठीक है, थर्टी नाइन देखें, थर्टी नाइन में पूछा गया है इकोटोन का उदाहरण बताइए, एग्जाम्पल्स ऑफ इकोटोन। इकोटोन क्या होता है? आपको दो इकोसिस्टम लेना है, ठीक है, दो इकोसिस्टम का जो ट्रांजिशन जोन है, ये ट्रांजिशन जोन है, इसी को बोलते हैं इकोटोन। तो समझते हैं। अब ये दो इकोसिस्टम कोई भी हो सकते हैं, एक ग्रासलैंड हो सकता है, है ना, एक ग्रासलैंड हो गया, एक हो सकता है वाटर बॉडी हो, ओशन हो, ओशन का किनारा हो, दूसरा इकोटोन डेजर्ट हो सकता है और इसके ट्रांजिशन में लगा हुआ एक ग्रासलैंड हो, तो कुछ भी हो सकता है। दो डिफरेंट इकोसिस्टम होना चाहिए और उनके बीच का, उनके बीच का या फिर जो उनका बाउंड्री, जो बाउंड्री लाई कर रही है जहाँ पे जिस जोन में दोनों इकोसिस्टम की विशेषताएं पाई जा रही हैं, ठीक है, वो होता है इकोटोन। क्लियर है? जैसे ये एस्चुरीज हुआ है ना, इसको आप साफ साफ देखते हैं कि दो इकोसिस्टम यहाँ पे मर्ज कर रहे हैं, घास भूमियाँ होती हैं, नदी, नदी तट जो हैं, ये सारे सारे आपके एग्जाम्पल्स होते हैं इकोटोन के। डी ऑप्शन यहाँ पर राइट है। देखें फोर्टी, निम्न देशों में से किस देश की समुद्री तटरेखा नहीं है? इसका मतलब है क्या पूछ रहे हैं, लैंड लॉक्ड कंट्री पूछ रहे हैं। मैपिंग से होगा ये क्वेश्चन, तो अगर मैप माइंड में आ रहा होगा तो हो जाएगा। अगर साउथ अमेरिका कॉन्टिनेंट की बात करें तो आपको दो कंट्री लैंड लॉक्ड मिलती हैं। पहली कंट्री है पराग्वे और दूसरी कंट्री है बोलीविया, है ना। देखें मैप देखें तो आपको क्लियर दिख जाएगा। तो पराग्वे यहाँ पे ऑप्शन में नहीं है, बोलीविया ऑप्शन में है। फोर्टी वन में क्या पूछा गया है यहाँ पे बताइए कौन सा सुमेलित नहीं है। यहाँ पे पूछा गया है गर्त के बारे में, ट्रेंचेस है ना, ट्रेंच के बारे में पूछा है। देखिए कुछ तो बहुत आसान है, सुंडा गर्त इंडियन ओशन है, करेक्ट है। ये प्यूर्टो रिको गर्त अटलांटिक ओशियन में करेक्ट है। यूरेशियन बेसिन ये आर्कटिक महासागर में, ये भी करेक्ट है। कार्मेडेक गर्त, कार्मेडेक गर्त ये है कहाँ पे, साउथ पैसिफिक ओशियन, ठीक है, साउथ पैसिफिक ओशियन में, नॉर्थ में नहीं, तो ये बात गलत हो गई। मैं मैप लगा दूंगा अगर समय मिलेगा तो, नहीं तो कोशिश कीजिए आप लोग खुद से मैप देखिए तो ज़्यादा बेटर है। देखें फोर्टी टू, निम्नलिखित में से कौन सा एक विषय संघ सूची में संबंधित नहीं है? क्या पूछ रहे हैं? स्टेट लिस्ट, कॉन्करेंट लिस्ट और यूनियन लिस्ट। इनका जिक्र कहाँ पे है? इनका जिक्र है सेवेंथ शेड्यूल में, है ना, अनुसूची नंबर सातवीं। और यहाँ पे देख के ही आपको नज़र में आ जाएगा, देखिए कृषि लिखा हुआ है, एग्रीकल्चर, इरिगेशन और रोड प्रोजेक्ट वाले जो सब्जेक्ट होते हैं, ये तो स्टेट लिस्ट के सब्जेक्ट है ना, स्टेट लिस्ट है, तो बी ऑप्शन यहाँ पर राइट हो जाएगा। बाकी जो लिखे हैं ना ये सारे सारे सब्जेक्ट यूनियन लिस्ट से संबंधित हैं। युद्ध संधि, हवाई मार्ग, डाक तार, टेलीफोन, बैंक, बीमा, खाना, माइंस, ठीक है। चलिए फोर्टी थ्री है, राज्य लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष का कार्यकाल कितना होता है? इनके बारे में हम लोगों ने एक चीज़ पढ़ा था, है ना, बहुत खतरनाक फैक्ट है। इनको अपॉइंट कौन करता है, जल्दी से बताइए। अपॉइंट करते हैं गवर्नर, है ना। और पद से हटाने की बात हो, पद से हटाने की बात हो तो फिर गवर्नर का रोल नहीं है यहाँ पे, प्रेसिडेंट का रोल होता है। तो यहाँ पे पावरफुल पोस्ट हो जाती है, है ना। ये स्टेट के जो पब्लिक सर्विस कमीशन है इनके चेयरमैन। जिक्र कहाँ पे है? आर्टिकल तीन सौ पंद्रह। सही लिख रहा हूँ ना? ठीक है, वेरीफाई करते रहना। इनका टेन्योर होता है छः साल का या फिर बासठ साल हो जाएगा। ये ऑप्शन यहाँ पे राइट है। आर्टिकल ध्यान रखना तीन सौ पंद्रह है और पार्ट भी ध्यान रखना, पार्ट है शायद चौदह।
देखिए फोर्टी फोर, भारत की स्थलीय सीमा में लगे पड़ोसी देशों की संख्या कितनी है? अभी तो आसान सा प्रश्न है, जल्दी से काउंट करके फिंगर पे काउंट कर लीजिए, आंसर निकल जाएगा, सात हो जाएगा। चाइना हुआ, नेपाल हुआ, अफगानिस्तान हुआ, पाकिस्तान हुआ, बांग्लादेश, है ना, म्यांमार, इसके अलावा भूटान, ये टोटल सात कंट्री हो जाती हैं। देखें फोर्टी फाइव, फोर्टी फाइव में पूछा गया निम्नलिखित में से कौन सा एक महाराष्ट्र राज्य में स्थित नहीं है? बालाघाट की पहाड़ियाँ महाराष्ट्र, सतमाला की पहाड़ियाँ महाराष्ट्र, हरिश्चंद्र की पहाड़ियाँ महाराष्ट्र। जबकि ये जो मैकाल पठार है इसका आपको एक्सटेंशन मिलेगा छत्तीसगढ़ में, ठीक है, छत्तीसगढ़ में। इसी पठार से आप लोग देखते हैं कि river, river Son, river Narmada और रिवर महानदी, ये सारी नदियाँ यहीं से निकलती हैं। डी ऑप्शन यहाँ पे राइट है। फोर्टी सिक्स है, कौन सी नदी है जो अरब सागर में गिरने वाली प्रायद्वीपीय भारत की सबसे बड़ी नदी है? आसान सा प्रश्न है, गोदावरी तो नहीं गिरती है, है ना, कावेरी नहीं गिरती है, नर्मदा हो जाएगा करेक्ट आंसर। ये बेस्ट फ्लोइंग रिवर है, है ना, बेस्ट फ्लोइंग रिवर है, अरब सागर में गिरती है। चलिए फोर्टी सेवन देखें, ढलानों पर मिट्टी के कटाव का परिणाम निम्नलिखित तरीके से होता है। देखिए पहले रेल होता है, उसके बाद आपको मिलेगा अवनालिका, जिसे बोलते हैं इंग्लिश में गुल्ली इरोजन, है ना, पढ़ते होंगे ज्योग्राफी में। उसके बाद फिर ये घाटी, घाटी के जैसा इरोजन होता है, इतने बड़े लेवल पर इरोजन देखने को मिलता है। तो रेल हो गया ये आपका नालिका, गुली हो गया अवनालिका और फिर घाटी। तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? D option. फोर्टी एट है global environment outlook report, very very important, mark कीजिए इसको। इसको कौन प्रकाशित करता है? पब्लिश करने वाली संस्था है United Nation Environment Environmental Programme, U N E P. Headquarter हम लोग कहाँ पढ़ते हैं? हेडक्वार्टर केन्या में पढ़ते हैं ना, केन्या में कहाँ पे? नैरोबी में, कैपिटल है केन्या की, कैपिटल है नैरोबी। बी ऑप्शन यहाँ पे सही है। देखें फोर्टी नाइन, कुछ ट्राइब्स हैं और स्टेट्स हैं, मिला दीजिए जल्दी से। बहुत ही फेमस ट्राइब है गद्दी, जो निवास करती है हिमाचल प्रदेश में, गुजरात में नहीं। डी ऑप्शन यहाँ पे गलत है। ओंगे अंडमान निकोबार करेक्ट है, हलाम त्रिपुरा सही है, लेप्चा सिक्किम सही है। ये गद्दी के बारे में ध्यान रखना, करेक्ट आंसर डी हो जाएगा, ठीक है, गलत पूछा था। फिफ्टी है दैनिक तापांतर, यानी डेली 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 बेसिस पर जो टेम्परेचर डिफरेंस है दैनिक टर्म में। देखें फिफ्टी दैनिक तापांतर भारत के किस क्षेत्र की जलवायु विशेषताओं में से एक है? इस क्वेश्चन को डिस्कस कर चुके हैं, ये आपको मिलता है मरुस्थलीय क्षेत्रों में, ठीक है। और मरुस्थलीय क्षेत्रों की विशेषता क्या है? दिन के टाइम में क्या होगा? मरुस्थल बहुत ज़्यादा गर्म हो जाएगा, और रात में क्या होगा? कंपैरेटिवली बहुत ठंडा हो जाएगा। तो ये जो टेम्परेचर डिफरेंस आपको नजर आ रहा है इसी के बारे में पूछ रहे हैं, तो यहाँ पे सी ऑप्शन राइट हो जाएगा। देखें फिफ्टी वन, देखें फिफ्टी वन, देखें सूरमा घाटी और मेघना घाटी कहाँ स्थित है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देखिए ये घाटियाँ आपको दिखेंगी मेघालय के पठार का जो निचला हिस्सा है, निचले वाले हिस्से में ये घाटियाँ सिचुएटेड है, ठीक है। मेघालय का पठार यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। फिफ्टी टू है महाद्वीपीय विस्थापन सिद्धांत यानी कॉन्टिनेंटल ड्रिफ्ट थ्योरी जो है सीडीटी के अनुसार पेंजिया का विभाजन अंगारा लैंड और गोंडवाना लैंड में कब हुआ?
पृथ्वी पर एक ही कॉन्टिनेंट हुआ करता था जिसे बोलते हैं पेंजिया, ठीक है। फिर इसी का विभाजन हुआ, इसी विभाजन को ये बोल रहे हैं उत्तरी भाग जो है ये अंगारा लैंड है और दक्षिणी भाग जो है ये गोंडवाना लैंड है। इसी का विभाजन कब हुआ ये पूछा जा रहा है। ये हम लोग पढ़ते रहते हैं कॉन्टिनेंटल ड्रिफ्ट थ्योरी में, ये कार्बोनीफेरस पीरियड में हुआ है और इस थ्योरी से एक नाम जुड़ा हुआ है, इसके बारे में पूछा जाता है, अल्फ्रेड वेगनर, है ना, अल्फ्रेड वेगनर साहब। कॉन्टिनेंट्स के बारे में अभी जो सबसे प्रिवेलेंट थ्योरी है वो इसी को माना जाता है, सीडीटी को। फिफ्टी थ्री निम्नलिखित में से किस एक को राष्ट्रपति चुनाव हेतु निर्वाचक मंडल में शामिल नहीं किया जाता? देखिए आसान आसान से क्वेश्चन है ये तो, पहले देख लेते हैं शामिल कौन कौन होता है। राज्यसभा के जो मेंबर हैं ये होते हैं, ठीक है, लेकिन मेंबर के साथ आपको इलेक्टेड भी याद रखना है, निर्वाचित होना चाहिए, चुनाव के द्वारा इन मेंबर्स को रहना चाहिए, यानी जो नॉमिनेशन वाले रहते हैं ये काउंट नहीं किए जाते हैं, ये वोटर्स नहीं होते हैं। इसी तरीके से लोकसभा में जो इलेक्टेड मेंबर हैं और जो राज्यों की विधानसभाएं हैं, विधानसभाओं के भी इलेक्टेड मेंबर, ये ध्यान रखना है आपको, इलेक्टेड होते हैं, नॉमिनेशन वाले नहीं होते हैं। और कहीं कहीं यूटी भी ऐसी हैं जहाँ पे विधानसभा है, है ना, विधानसभा है, तो यहाँ के भी मेंबर जो रहेंगे इलेक्टेड वाले, ये भी वोटर्स रहेंगे प्रेसिडेंट के इलेक्शन में। तो ये चीज़ रहता है। अब यहाँ पर देख लीजिए ऑप्शंस में, संसद के मनोनीत सदस्य, संसद की बात हो रही है तो ये राज्यसभा और लोकसभा दोनों की बात कर रहे हैं, लेकिन यहाँ पे नॉमिनेशन वाला लिखा हुआ है तो ये गलत हो जाएगा, नॉमिनेटेड मेंबर्स नहीं होते हैं। राज्य विधानसभा में मनोनीत सदस्य, इसको भी हटा दीजिए, नॉमिनेशन वाला कोई सीन नहीं रहता है। राज्य विधान परिषद के सदस्यों को ये तो मेंबर ही नहीं होते हैं, तो यहाँ पे तीनों ही आंसर करेक्ट हो जाएगा जो शामिल नहीं है, डी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट है। क्लियर है। देखें फिफ्टी फोर, निम्नलिखित में से किस एक अनुच्छेद में यह वर्णित है कि धन विधेयक लोकसभा में ही प्रस्तावित किया जा सकता है, राज्यसभा में नहीं। मनी बिल की बात कर रहे हैं, सबसे पहले ये बताइए कि मनी बिल का जो उल्लेख है वो कौन से आर्टिकल में है। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मार्क कीजिए, यहाँ पे दो तीन आर्टिकल आपको याद रखना है। आर्टिकल 109 बी ऑप्शन में दिख रहा है, आर्टिकल 109 में लिखा हुआ है कि ये जो मनी बिल होता है ये इंट्रोड्यूस किया जाएगा केवल और केवल लोकसभा में, राज्यसभा में नहीं। ठीक है, मनी बिल के बारे में पढ़ते भी हैं हम लोग कि लोकसभा की ही सारी शक्ति है, राज्यसभा को यहाँ पे मनी बिल के रिगार्डिंग कोई पावर नहीं है। तो जो क्वेश्चन में पूछा गया था ये 109 में लिखा है, और अगर परिभाषा की बात करें मनी बिल को परिभाषित किस आर्टिकल में किया गया है तो 110 याद रखना है आपको। ठीक है, ये दो आर्टिकल इंपॉर्टेंट होते हैं। 108 बताइए जल्दी से, 108 में क्या होता है, इसे यहाँ पे ज्वाइंट सेशन है, ठीक है, संयुक्त बैठक, ज्वाइंट सेशन, ये चीज़ें आपको ध्यान रखनी है। देखें 55 में राज्य और लोकसभा सीटों की संख्या, ये क्वेश्चन देखो एक ना एक पूछता है ना सीट्स के बारे में। देखिए तमिलनाडु में 39 सीट्स हैं लोकसभा की, राजस्थान में 25 है, गुजरात में 26 हैं और महाराष्ट्र में 48 है। फैक्चुअल क्वेश्चन है, याद रखना ही रखना है। बताइए यूपी से बताइए, यूपी में कितनी सीट्स हैं लोकसभा की? 80 सीटें हैं, ठीक है, यानी उत्तर प्रदेश से जो सांसदों की संख्या है वो 80 है। और राज्यसभा में कितनी है? राज्यसभा में जल्दी से बताइए, होमवर्क है आपका, तो ये मिला लेना, ठीक है। अब देखें नेक्स्ट देखें, ये कौन सा था, 55 है, 56 देखें। पेसा एक्ट के बारे में बताएं, पेसा एक्ट किस समिति की सिफारिश पर लाया गया? ये बहुत इंपॉर्टेंट एक्ट है, इसमें आपको सीखना पड़ेगा, समय मिले तो डिटेल से पढ़ना। देखिए एक तरफ हम लोग पंचायती राज सिस्टम पढ़ते हैं, ठीक है, 73 74 से जो आया है 1992 में, तो उस एक्ट के यानी पंचायती राज एक्ट के जो प्रोविजंस हैं ये शेड्यूल्ड एरिया में, यानी ये जो अनुसूचित क्षेत्र होते हैं इनमें ये वर्क करते हैं नहीं करते हैं, किस तरीके से ये लागू होते हैं, इन सब चीज़ों की यहाँ पे चर्चा की गई है। तो ये एक्ट इंपॉर्टेंट हो जाता है अनुसूचित क्षेत्रों की स्थिति को स्टडी करने के लिए यहाँ पे एक सिफारिश की गई थी एक समिति की, और इस समिति के जो चेयर चेयर पर्सन थे उनका नाम है भूरिया, ठीक है। यहाँ पे आपको ध्यान रखना है, ये मेंबर ऑफ पार्लियामेंट थे दिलीप सिंह भूरिया, इनका पूरा नाम है, और इस समिति का नाम है भूरिया समिति। क्लियर है? यहाँ पे लिख दे रहा हूँ दिलीप सिंह, दिलीप सिंह भूरिया। चलिए देखें 57, निम्नलिखित कथनों में से कौन सा शून्यकाल के संबंध में सत्य है? जीरो आवर बताइए, आसान सा क्वेश्चन है, जीरो आवर के बारे में पूछा गया है। देखें ये जो जीरो आवर होता है इसमें जो भी सब्जेक्ट डिस्कस किए जाते हैं ये पहले से डिसाइडेड नहीं होते हैं। पहली बात में यही लिखा है, शून्यकाल में विचार हेतु विषय पहले से निर्धारित नहीं होता है, ठीक है। भारतीय संसदीय प्रक्रिया में शून्यकाल का उल्लेख नहीं है। इवन जीरो आवर जो है वो यहीं की देनी है, भारतीय संसदीय प्रणाली की देना। दूसरी बात यहाँ पे गलत लिखी है। तीसरी बात है, पूर्व सूचना दिए जाने के पश्चात ही सार्वजनिक महत्व का कोई प्रश्न इसमें उठाया जा सकता है, ये भी बात गलत है। पूर्व सूचना देने की जरूरत नहीं होती है जीरो आवर में, आप यहाँ पे पूर्व सूचना दिए ही पब्लिक मैटर का यहाँ पे कोई भी इशू उठा सकते हैं, रेज कर सकते हैं, ठीक है। तो ये बात भी गलत है, केवल एक सही है, लेकिन केवल एक सही का यहाँ पे कोई कॉम्बिनेशन नहीं बना है, इसको वेरीफाई करके बताना, ठीक है। चलिए 58 देखें, आर्टिकल्स हैं कुछ उनके प्रोविजन है। आर्टिकल देखिए यहाँ पे 129 दिख रहा है, सुप्रीम कोर्ट 124 से पकड़ लीजिए, 124, 125, 26, 27, इसके अलावा फिर 132 तक ये आर्टिकल सारे बी आर एक्ट में अभी खोलिए और अभी फिर से रिवाइज कीजिए, ठीक है। तो यहाँ पे 129 में है, यहाँ पे अभिलेख न्यायालय होना, सुप्रीम कोर्ट कैसा है, कोर्ट ऑफ रिकॉर्ड है, कोर्ट ऑफ रिकॉर्ड। ये सारी बातें हम लोगों ने सीख के रखी हैं पहले कि ये कोर्ट ऑफ रिकॉर्ड क्या होता है, पुरानी टेस्ट सीरीज से जुड़े रहें। बहुत इंपॉर्टेंट आर्टिकल है। देखिए पार्लियामेंट के द्वारा जो भी जो भी लॉ बनाया जाता है, जो भी रूल्स बनाए जाते हैं, तो इन लॉ इन लॉज को, इन रूल्स को रिव्यू कर सकता है सुप्रीम कोर्ट, ठीक है। ऐसी पावर मिलती है सुप्रीम कोर्ट को आर्टिकल 137 से। तो यहाँ पे जो पुनर्विलोकन का अधिकार लिखा है ये सही मैच है, ठीक है। पहला भी सही था, दूसरा भी सही है। 136 में विशेष इजाज़त, ये भी सही है। और डी में देखिए सुप्रीम कोर्ट के न्यायाधीशों के वेतन, भत्ते और पेंशन, 131 जो है इसको देख के तुरंत याद आ जाना चाहिए। क्या है ये यहाँ पे, तो एडॉक जज है, है ना, एडॉक जज की नियुक्ति है, तो ये तो गलत है। ये जो वेतन भत्ते पेंशन की बात की गई है ये तो आर्टिकल 125 बोलता है, तो ये याद रखना है आप लोगों को। ये जो मैंने अभी बताया है ये सारे आर्टिकल्स 124 से 132 तक एक बार रिवाइज कर लीजिए, क्योंकि क्वेश्चन पूछा ही पूछा जाता है। तो एक मिनट का समय लगेगा आप लोगों को बी आर एक्ट में देखने के लिए। ये आर्टिकल 125 है, ठीक है, वेतन भत्ते पेंशन। तो यहाँ पे गलत पूछा था, गलत सुमिलित यहाँ पे सुमिलित नहीं पूछा था, तो डी ऑप्शन यहाँ पे राइट है। क्लियर है? चलिए, हाँ चलिए यहाँ से ये जो पेंशन वाली बात है तो देखें यहाँ पे एक क्वेश्चन बनता है, यहाँ पे हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट से बनता है क्वेश्चन। अगर बात करें हाई कोर्ट के जज की, ठीक है, तो इनको जो सैलरी मिलती है, सैलरी कौन देता है? सैलरी स्टेट गवर्नमेंट देता है, ठीक है, स्टेट गवर्नमेंट देती है। और अगर पेंशन की बात करें, हाई कोर्ट जज की जो पेंशन है ये इस, इसको डील करता है सेंट्रल गवर्नमेंट, ये आपको ध्यान रखना है। यहाँ पे स्टेट गवर्नमेंट का सीन नहीं है पेंशन के मामले में, यानी हाई कोर्ट के जज जो सैलरी है स्टेट गवर्नमेंट से पाते हैं और पेंशन पाते हैं सेंट्रल गवर्नमेंट से। क्लियर है इतनी बात? चलिए फिफ्टी नाइन देखें। फिफ्टी नाइन में पूछा गया भारतीय संविधान में पाकिस्तान से भारत को प्रव्रजन करने वाले कुछ व्यक्तियों की नागरिकता के अधिकार के बारे में उपबंध कौन से आर्टिकल में है?
देखिए, कुछ व्यक्ति हैं जो पाकिस्तान से माइग्रेट कर रहे हैं इंडिया में, ठीक है, इंडिया में माइग्रेट कर रहे हैं। ऐसा प्रोविज़न, इस चीज़, इससे इससे रिलेटेड जो प्रोविज़न है वो कौन से आर्टिकल में है? सिटीजनशिप देखना है पार्ट नंबर, जल्दी से बताइए, पार्ट नंबर सेकंड है ना। आर्टिकल पढ़ते हो आप लोग पाँच से ग्यारह, ये पाँच से ग्यारह थोड़ा सा विजिट कीजिए। टेस्ट सीरीज को रिवाइज करने का यही पर्पज है, ठीक है। ऐसा नहीं है कि बस इसका उत्तर देख लिया और काम हो गया, ऐसा नहीं करना है। ये यार आप जो आर्टिकल्स पाँच से ग्यारह हैं सिटीजनशिप में पार्ट नंबर टू में, ये सारे रिकॉल कीजिए। और ये प्रोविज़न लिखा है आर्टिकल सिक्स में, ठीक है। आर्टिकल सिक्स बेरेक्ट खोलिए तो यहाँ पे दिख जाएगा। बाकी मुझे समय मिलेगा तो मैं इमेज तो डाल ही दूंगा, बट इमेज पे ज़्यादा भरोसा नहीं करना है, है ना, क्योंकि वो समय समय की बात है। बजाय इसके कि आप खुद से बी आर एक्ट खोलिए और वहाँ पे आर्टिकल्स को देखिए वीडियो को पॉज करके। देखें सिक्सटी, मंत्रिपरिषद के विरुद्ध अविश्वास प्रस्ताव लाने के लिए लोकसभा के सदस्यों की संख्या कितनी होना चाहिए? मंत्रिपरिषद यानी council of minister, article seventy four और सेवेंटी फाइव बी आर एक्ट खुला रखा है, मैं ऐसी उम्मीद करता हूँ। तो वीडियो को पॉज करें, दोनों को फिर से रिकॉर्ड करें, ठीक है, फिर से रिवाइज करें। और यहाँ पे लोकसभा के सदस्यों की संख्या मिनिमम होना चाहिए नो कॉन्फिडेंस मोशन के लिए फिफ्टी, ठीक है, सी ऑप्शन यहाँ पे राइट है। देखें सिक्सटी वन, यहाँ पे साइंस का क्वेश्चन है, जल्दी से बताइए इंसुलिन का काम क्या है? इंसुलिन का काम है शुगर को कंट्रोल करना, ठीक है, ब्लड के अंदर, ब्लड में शुगर लेवल को कंट्रोल करता है इंसुलिन। इंसुलिन है क्या? इंसुलिन एक हार्मोन का नाम है जो रिलीज होता है ह्यूमन बॉडी से, ह्यूमन बॉडी के किस पार्ट से? पेनक्रियास से, ठीक है। तो पेनक्रियास तो एक, एक बहुत बड़ा सा पार्ट है, ह्यूमन ऑर्गन है, इसमें, इसमें भी सब ऑर्गन्स होते हैं, ठीक है, वही सब ऑर्गन्स का नाम पूछा है तो हम लोग पढ़ते रहते हैं, हम लोग पढ़ते रहते हैं बीटा सेल्स, है ना, बीटा, ये जो बीटा सेल्स होती हैं पेनक्रियाज के अंदर, ये रिलीज करती हैं इंसुलिन को। तो ये तो करेक्ट मैच है पहला। दूसरा लिखा है ग्लूकागोन, ये भी करेक्ट मैच है, अल्फा सेल्स से ये रिलीज होता है। प्रोजेस्ट्रॉन जो लिखा है, ये, ये चारों हार्मोन के नाम है, ठीक है, ये सारे, सारे हार्मोन है, इसको रिलीज करता है। देखिए यहाँ पे जो ग्रेफियन फॉलिकल लिखा है ये गलत है, ठीक है, इसको रिलीज किया जाता है कॉर्पस ल्यूटियम सेल के द्वारा, कॉर्पस ल्यूटियम सेल, इस सेल का नाम आपको याद रखना है। सोमेटोस्टेटिन ये गामा सेल्स हैं, ये ठीक है। तो यहाँ पे गलत सी ऑप्शन था, बाकी सभी सही है। क्लियर है, गलत बताना था यहाँ पे। तो जो इसके सामने गलत लिखा है ये भी जानना जरूरी है। ग्रेफियन फॉलिकल जो सेल है ये रिलीज करता है एस्ट्रोजन को, ठीक है, एस्ट्रोजन को, ये भी एक हार्मोन का ही नाम होता है। देखें सिक्सटी टू, निम्नलिखित में से कौन सा एक वायुमंडलीय दाब में कमी का उदाहरण नहीं है? पहला स्टेटमेंट है पहाड़ों पर खाना देर से पकना। देखिए सबसे पहले ये समझिए जो एटमॉस्फेरिक प्रेशर है ये एक वर्क कैसे करता है। एटीएम प्रेशर, आप हाइट पर जैसे ही जाते हैं हवाओं की मात्रा कम हो जाती है, ये चीज़ समझते हो। हवाओं की मात्रा कम होने की वजह से इसका मतलब ये भी है कि हवाओं को वहाँ पर वजन बहुत कम है, और हवाओं का जब वजन कम रहेगा तो प्रेशर ऑटोमेटिकली कम हो जाएगा, यही चीज़ होता है। आप अर्थ सर्फेस के जितने नज़दीक रहेंगे उतना हवाओं का वजन ज़्यादा रहेगा, यानी हवाओं की मात्रा वहाँ पर ज़्यादा है, जैसे हाइट पे जाएंगे हवाएं कम होती जाएंगी, ठीक है। इसी को फिजिक्स की भाषा में बोलते हैं कि प्रेशर कम हो गया। तो पहला स्टेटमेंट सही लिखा है, पहाड़ों पर खाना देर से जो पकता है ये, ये प्रेशर की वजह से ही होता है, कम प्रेशर की वजह से होता है। वायुयान में बैठे यात्री के फाउंटेन पेन से स्याही का गिरना, ठीक है, ये भी बिल्कुल करेक्ट है।
क्योंकि देखिए ये जो रिफिल में प्रेशर ऑलरेडी था, ये तो आप नीचे भर के गए थे, है ना, अर्थ सरफेस पर, तो यहाँ का प्रेशर अलग है, और जैसे ही आप ऊपर जाते हैं, हाइट पे जाते हैं, वायुयान में बैठे हैं, तो वहाँ पे प्रेशर कम हो जाता है। यानी रिफिल के बाहर जो प्रेशर है वो कम है और रिफिल के अंदर प्रेशर ज़्यादा है, तो ज़्यादा प्रेशर से कम प्रेशर की तरफ जो भी मटेरियल रहेगा वो निकल जाएगा, इसलिए ये स्याही निकल जाती है। तो ये भी ठीक है, ये भी प्रेशर के कारण ही है, सेकंड ऑप्शन। अधिक ऊंचाई पर नाक से खून आना, ये भी प्रेशर के ही कारण होता है। जबकि डी ऑप्शन में लिखा है लालटेन की बत्ती में तेल का ऊपर चढ़ना, ये अलग सीन है, ठीक है, ये कैपिलरी एक्शन से होता है। कैपिलरी एक्शन यानी जो केशिकात्व हम लोग पढ़ते हैं, ये इसके कारण होता है, इसका प्रेशर से कोई लेना देना नहीं है। तो डी ऑप्शन यहाँ पे सही है, जो वायुमंडल दाब में कमी का उदाहरण नहीं है। क्लियर है। चलिए सिक्सटी थ्री देखें, विटामिन डी को हार्मोन कहा जाता है, ये ठीक है, इंपॉर्टेंट है, फैक्चुअल, ये ध्यान रखना है फैक्ट। विटामिन डी जो है ये हार्मोन, इसको हार्मोन भी कहते हैं। इसका केमिकल नेम क्या है, कैल्सीफेरॉल। विटामिन ए के बारे में लिखा है, सबसे पहले तो इसको रेटिनॉल बोलते हैं, ये हम लोग समझते हैं, और ये एंटी इन्फेक्शन विटामिन भी इसको कहा जाता है। तो यहाँ पे ये दोनों फैक्ट डी और ए के बारे में आपको ध्यान रखना है, दोनों ही फैक्ट इंपॉर्टेंट है, दोनों सही है, ठीक है। हम लोग फूड कितने प्रकार के पढ़ते हैं, ये मैं आप लोगों को रिवाइज कराता रहता हूँ। हम लोग कार्ब पढ़ते हैं ना, कार्बोहाइड्रेट पढ़ते हैं, इसके अलावा विटामिन पढ़ते हैं, और तीसरा होता है प्रोटीन, यही होता है। कार्बोहाइड्रेट का काम क्या है, ये एनर्जी, एनर्जी सप्लाई करते हैं बॉडी में, और विटामिन ये, ये प्रोटेक्शन के लिए होते हैं, ठीक है, प्रोटेक्शन के लिए, और प्रोटीन ये मसल बिल्डिंग, मसल बिल्डिंग के काम आता है, मसल बिल्डिंग, टिश्यू बिल्डिंग, ठीक, क्लियर है। चलिए सिक्सटी फोर देखें, निम्नलिखित कथनों में से कौन सा एक रुधिर के संबंध में सत्य है। ब्लड के बारे में पूछा गया है, बताएं। यह एक तरल संयोजी ऊतक होता है, ये बात सही है। यह एक क्षारीय विलयन है, बेसिक सॉल्यूशन है, ये भी सही है। पीएच वैल्यू कितना होता है ब्लड का, सेवन पॉइंट फोर, ये भी करेक्ट है। यानी यहाँ पे तीनों बातें सही लिखी हैं, डी ऑप्शन हो जाएगा। आसान सा क्वेश्चन था। सिक्सटी फाइव देखें, कुछ कवकों द्वारा ये लिखा है एफ्लाटॉक्सिन नामक जहरीला पदार्थ उत्पन्न किया जाता है, जिससे शरीर का कौन सा अंग प्रभावित होता है। कवक यानी, कवक यानी फंजाई। फंजाई के बारे में क्या बोलना है, एक फैक्ट ये ध्यान रखिए कि एफ्लाटॉक्सिन ये जो है ये एक जहरीला पदार्थ है, ये टॉक्सिन से समझ में आ जाएगा, ये लास्ट में नाम लिखा है ना एफ्लाटॉक्सिन, तो टॉक्सिन तो वैसे ही टॉक्स-, टॉक्सिक पदार्थ जो होते हैं वो जहरीले पदार्थ ही होते हैं, तो ये तो हम लोग समझ जाएंगे कि ये एफ्लाटॉक्सिन जो है ये जहरीला पदार्थ है। इससे अफेक्ट होता है लीवर, ठीक है, लीवर यानी यकृत, किडनी को हिंदी में बोलते हैं वृक्क, ये किडनी है। चलिए सिक्सटी सिक्स देखें, कुपोषण का स्थिति, कुपोषण की स्थिति का संबंध बताएं। कुपोषण का मतलब सिर्फ और सिर्फ, अ, लेस न्यूट्रिशन से नहीं है, ठीक है, अल्प पोषण से नहीं है। अल्प पोषण यदि हो रहा है आपकी बॉडी में, न्यूट्रिशन लेवल बहुत कम है आपकी बॉडी में, तब भी कुपोषण के आप शिकार हैं। इम्बैलेंस है, बैलेंस नहीं है, मतलब कभी ज़्यादा कभी कम हो रहा है, तब भी आप कुपोषण के शिकार हैं। और बहुत ज़्यादा मात्रा में न्यूट्रिशन लेवल सप्लाई हो रहा है आपकी बॉडी में, तब भी आप कुपोषण के शिकार हैं। यहाँ पे डी ऑप्शन सही हो जाएगा। तो यहाँ पे क्या समझ में आया, आपकी बॉडी ना तो अंडर न्यूट्रिशन होनी चाहिए, ना ही ओवर न्यूट्रिशन होना चाहिए, ना ही न्यूट्रिशन में इम्बैलेंस होना चाहिए, ठीक है। देखें सिक्सटी सेवन कथन कारण का क्वेश्चन है, आयोडीन युक्त नमक का सेवन थायराइड ग्रंथि के नियंत्रण में उपयोग होता है, ठीक है, बचपन से पढ़ते आ रहे हैं इसको तो।
अगर आयोडीन की सप्लाई कम हो जाती है बॉडी में तो क्या होता है, ये जो थायराइड ग्रंथि है ये ये इसमें इंक्रीमेंट हो जाता है, ये इसमें वृद्धि हो जाती है, बढ़ जाती है। इसलिए आयोडीन की सप्लाई बहुत ज़रूरी है, क्योंकि थायराइड नाम का एक हार्मोन भी है, ठीक है। नमक की सप्लाई अगर होती है बॉडी में तो ये थायराइड हार्मोन का जो प्रोडक्शन है ये सफिशिएंट मात्रा में होता है और वो कंट्रोल करता रहता है इसके इंक्रीमेंट को और डिक्रीमेंट को थायराइड ग्रंथि के, ठीक है। शरीर में आयोडीन की कमी से थायराइड ग्रंथि में वृद्धि हो जाती है। सही लिखा है कारण, यहाँ पे ए ऑप्शन राइट हो जाएगा। देखें नेक्स्ट सिक्सटी एट में है, कौन सा एक क्या लिखा है, निम्नलिखित में से कौन एक विषाणुओं में सजीवों का लक्षण नहीं है? विषाणु यानी वायरस, ठीक है। वायरस के बारे में एक चीज़ हम लोग जानते हैं, इनको होस्ट बॉडी की ज़रूरत होती है, ठीक है। यानी ये दूसरी ये दूसरी बॉडी में खुद को जिंदा रख पाते हैं। ये लिविंग होस्ट चाहिए इनको रिप्रोड्यूस करने के लिए, ये दूसरी बॉडी के अंदर ही रिप्रोड्यूस होते हैं। तो यहाँ पे सजीवों का लक्षण पूछा जा रहा है, आरएनए की उपस्थिति ठीक है, डीएनए की उपस्थिति ठीक है, और मल्टीप्लिकेशन है जो है ये भी ठीक है, क्योंकि ये लिविंग थिंग्स में ये मल्टीप्लाई करते हैं अपने आप को, ठीक है। यहाँ पे लक्षण नहीं पूछा है ना, तो ये जो साइटोप्लाज्म है, साइटोप्लाज्म का अभाव ये करेक्टरिस्टिक होती है, डी ऑप्शन यहाँ पे सही है। देखें सिक्सटी नाइन, प्रकाश की किरण को पूर्ण आंतरिक परावर्तन के लिए निम्नलिखित में से किससे गुजरना होगा? पूर्ण आंतरिक परावर्तन यानी total internal reflection, T I R. और टी I R की कंडीशन क्या होती है? टी I R कब होता है? जब डेंस मीडियम, जब रे जो है प्रकाश की किरण डेंस मीडियम से रेयर मीडियम में ट्रेवल करती है, ठीक है। डेंस मीडियम यानी कांच हो गया और रेयर मीडियम जल हो गया। यहाँ पे वायु क्या है? यहाँ पे वायु रेयर मीडियम है, कांच क्या है? डेंस मीडियम है। तो यहाँ पे देख लीजिए कौन सा ऑप्शन है, डेंस से रेयर देख लीजिए, बी ऑप्शन यहाँ पे सही है, कांच से जल यानी डेंस से रेयर। क्लियर है? चलिए सत्तर देखें, निम्नलिखित में से कौन सा एक प्रतिजैविक है, यानी इसको क्या बोलते हैं? एंटीबायोटिक ना, एंटीबायोटिक है। देखिए ये सब तो हम लोग जानते हैं कि बहुत सारे बैक्टीरिया ऐसे हैं, बहुत सारे फंजाई ऐसे हैं, कवक ऐसे हैं जिनका यूज होता है एंटीबायोटिक के निर्माण में। जैसे एक ऑप्शन ये लिखा है स्ट्रेप्टोमाइसिन, ठीक है, स्ट्रेप्टोमाइसिन हुआ या फिर एजी एरिथ्रोमाइसिन हुआ, ये सारे एंटीबायोटिक हैं जो फंजाई से बनते हैं। डी ऑप्शन यहाँ पे सही है, ठीक है। चलिए ये कौन सा हो गया, सत्तर हो गया। सेवेंटी वन है, निम्नलिखित में से कौन राज्य सरकार का प्रत्यक्ष कर नहीं है? राज्य सरकार का पूछा है, डायरेक्ट टैक्स पूछा है। पहला ऑप्शन लिखा है लैंड रेवेन्यू, ये डायरेक्ट टैक्स है। व्यवसाय कर, ये डायरेक्ट टैक्स है। टोल टैक्स की बात हो, यदि टोल टैक्स की बात हो, ये भी डायरेक्ट टैक्स है। गैर शहरी अचल संपत्तियों पर कर, ये भी डायरेक्ट टैक्स है। जबकि ये जो ट्रेड टैक्स होता है, व्यापार कर या फिर बिक्री कर, ये होता है इनडायरेक्ट टैक्स, ठीक है, इनडायरेक्ट टैक्स। तो यहाँ पे सी ऑप्शन राइट हो जाएगा। सेवेंटी टू क्रम संख्या यहाँ पे क्या पूछा गया है, फाइनेंस कमीशन के अध्यक्ष पूछा गया है, क्रम से बताना है, ठीक है। फाइनेंस कमीशन आर्टिकल दो सौ अस्सी है ना। अपॉइंट कौन करता है, नियुक्ति कौन करता है, वित्त आयोग का गठन कौन करता है, प्रेसिडेंट करते हैं आर्टिकल दो सौ अस्सी से। पहला जो फाइनेंस कमीशन था, पहले के जो चेयरमैन थे के सी नियोगी, ये पढ़ते रहते हैं, बहुत कॉमन सा फैक्ट है, ये पहले हो गए। अब यहाँ पे बारहवां देख लीजिए, बारहवां सी रंगराजन थे और तेरहवां विजय केलकर साहब, ये टू हो जाएगा, और चौदहवें वाई वी रेड्डी। अभी कौन सा चल रहा, पंद्रह चल रहा, बताइए कौन है अध्यक्ष, बताइए जल्दी से। एन के सिंह है क्या? एन के सिंह, इसको वेरीफाई करना, ठीक है। चलिए इसको मैच करा लेना आप।
देखा सेवेंटी थ्री कथन कारण यहाँ पे पूछा है, सेबी का कार्य प्रतिभूतियों की इनसाइडर ट्रेडिंग पर रोक लगाना है। इनसाइडर ट्रेडिंग समझते हैं? देखिए स्टॉक मार्केट में जब आप लोग आएंगे तो आपको पता चलेगा कि बहुत सारी जो कंपनीज हैं इनकी बहुत खुफिया जो जानकारी होती है कुछ ही लोगों को पता चलती है, और उससे शेयर के जो वैल्यू हैं या फिर म्यूचुअल फंड की जो एन हैं, नेट एसेट वैल्यू बोलते हैं उसे, शेयर की वैल्यू है, तो इसमें बहुत उतार चढ़ाव होता है। अगर आपको किसी कंपनी के रिजल्ट के बारे में पहले ही पता चल जाए कि ख़राब आने वाला है या फिर अच्छा आने वाला है, तो आप अच्छा बाय और सेल कर सकते हैं, ठीक है। तो उससे बहुत ज़्यादा फर्क पड़ जाएगा शेयर की वैल्यू पर। और ये बड़े बड़े लोग करते हैं, बड़े बड़े लोग से मतलब है कि जो हज़ारों करोड़ों की संख्या में शेयर की ट्रेड करते हैं, ठीक है। इतने इतने बड़े अमाउंट से ही फ़र्क पड़ता है शेयर के वैल्यू पर। तो इनसाइडर ट्रेडिंग पर कंट्रोल करना सेबी का, ठीक है, ये काम है। सेबी किस लिए है? इसीलिए है। कारण में यही लिखा है, इनसाइडर ट्रेडिंग शेयर बाजार से संबंधित एक अवैध कार्य है जिसमें किसी कंपनी के कर्मचारी या फिर कोई संबंधित व्यक्ति द्वारा आंतरिक सूचनाओं का उपयोग करके शेयर ट्रेडिंग किया जाता है, ठीक है। यहाँ पे ये ऑप्शन राइट हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट कीजिए। 74 है, 1992 और 93 में चालू खाते पर रुपए की आंशिक परिवर्तनीयता को स्वीकार किया गया। ये कन्वर्टिबिलिटी की बात कर रहे हैं, ठीक है। करेंसी की जो कन्वर्ट कन्वर्जन जो होता है करेंसी का, को स्वीकार किया गया, ठीक है। ये 1992 93 में हुआ था। पिछली टेस्ट देखना पिछले साल का, तो वहाँ पर हम लोगों ने सारे एग्जाम्पल्स के तहत सीखा था कब कब ये चीज़ें हुई हैं, ठीक है। कन्वर्टिबिलिटी कब कब किस किस ईयर में लाया गया था, ये सारी चीज़ें देखी थी। दूसरा ऑप्शन है हवाला बाजार विदेशी मुद्रा के क्रय विक्रय का एक प्रकार का वैधानिक बाजार है। वैधानिक नहीं है भाई, ये चीज़ अवैध होती है, ठीक है। ये काला बाजार है, हवाला बाजार काला बाजार है। तो ये दूसरी दूसरी बात गलत है यहाँ पे। असत्य कथन नहीं है, मतलब सही पूछा है तो सही केवल एक है। सेवेंटी फाइव योजना से मिलाइए, यहाँ पे कब कब इनको लॉन्च किया गया है। मोदी जी कब आए थे? 2014 में ना, तो मेक इन इंडिया तो 2014 हो गया, ठीक है। 2014 का और ऑप्शन है भी नहीं, तो डेट वेट का बहुत ज़्यादा ध्यान नहीं रखना है। देखिए यहाँ पे प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा योजना, इसको लाया गया था 2015 में। स्टैंड अप इंडिया ये 2016 की स्कीम है, और प्रधानमंत्री आवास योजना ये 2016 की। यहाँ पे दो स्कीम जो है वो 2016 की है, तो यहाँ पे फिर मंथ जानना पड़ेगा। आवास योजना ये नवंबर मंथ की थी, ये नवंबर मंथ की थी, और स्टैंड अप योजना ये जनवरी 2016 की थी, ठीक है। तो वीडियो को पॉज करना और मिला लेना इनको, ठीक है। देखा सेवेंटी सिक्स शेयर मार्केट में कारोबार करने के लिए डीमैट खाता खुलवाना अनिवार्य है, बिल्कुल सही है। हाँ, जैसे बैंक में पैसा डिपॉजिट हम लोग करते हैं, विड्रॉ करते हैं, तो सेविंग अकाउंट होता है, उसी तरीके से शेयर मार्केट में यदि कोई शेयर या फिर म्यूचुअल फंड की बात हो या फिर शेयर की बात हो, उसको बाय सेल करना है अगर आपको, तो आपको डीमैट अकाउंट आपके पास होना चाहिए, ठीक है। जैसे सेविंग अकाउंट होता है ना, वैसे ही शेयर मार्केट में उसको डीमैट बोला जा रहा है, बस इतना ही फ़र्क है। दूसरी बात लिखिए, डीमैट खाता धारक को इसके लिए सालाना फीस देनी पड़ती है। देखिए चार्जेस होते हैं, ठीक है, चार्जेस होते हैं, तो ये बात भी ठीक है। यहाँ पे दोनों बातें सही हैं, सी हो जाएगा। चलिए सेवेंटी सिक्स देखिए, BOLT B O L T P P P model के अंतर्गत ओ का आशय क्या है। देखिए सबसे पहले यहाँ पे फुल फॉर्म जानिए, बी का मतलब है बिल्ड, ओ का मतलब है ओन, एल का मतलब है लीज और टी का मतलब है transfer, build own lease transfer. B option यहाँ पे राइट हो जाएगा, ठीक है। चलिए सेवेंटी एट देखें, the rise and growth of economic nationalism in India के लेखक कौन है? इंपॉर्टेंट है, मार्क कीजिए इसको। इसके लेखक हैं विपिन चंद्रा।
देखिए सेवेंटी नाइन, देश में अवसंरचना परियोजनाओं के कार्य को त्वरित करने हेतु राष्ट्रीय निवेश और अवसंरचना कोष यानी एन आई I F, क्या होता है इसका? National investment and infrastructure fund, ठीक है। गठन कब हुआ था? 2015 में। ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है, ये जुलाई 2015, 2015 याद रखें। देखें अस्सी, निम्नलिखित में से किस प्रकार की बेरोजगारी पूर्ण रोजगार की स्थिति में भी अर्थव्यवस्था में विद्यमान रहती है? आसान सा प्रश्न है, तो फ्रिक्शनल, इसको बोलते हैं फ्रिक्शनल अनएम्प्लॉयमेंट, ये ऑप्शन यहाँ पे राइट है। फ्रिक्शनल का मतलब समझ रहे हैं ना, घर्षण जनित जो है, आपकी इकोनॉमी पूर्ण रोजगार की स्थिति में भी है तब भी ये चीज़ एग्जिस्ट करती है, क्योंकि बहुत सारे लोग होते हैं एक जॉब से स्विच करते हैं दूसरी जॉब में, है ना। तो ऐसा थोड़ी ना कि जब जैसे ही स्विच कर रहे हैं तो आपको तुरंत दूसरी मिल जा रही है। इन दोनों में गैप भी हो सकता है। आपने एक कंपनी को स्विच किया है, ठीक है, एक कंपनी से रिजाइन किया, दूसरी कंपनी के लिए आप सीख कर रहे हैं, तो हो सकता है कि चार महीने का समय लग जाए, पाँच महीने का समय लग जाए, हो सकता है साल भर लग जाए वेट करना, है ना। तब यहाँ पे इंटरव्यू कॉल हो या फिर अपॉइंटमेंट लेटर आए आपका, जो भी हो, मतलब समय लग सकता है, लगता भी है। तो इस दौरान जो बेरोजगारी है इसी को बोलते हैं घर्षण जनित बेरोजगारी, क्योंकि स्विच करने के बाद और दूसरी कंपनी ज्वाइन करने से पहले का जो समय है, इसमें तो वो बेरोजगारी है ना, कोई अर्न नहीं कर रहा सैलरी, तो यहाँ पे ठीक है, ये ऑप्शन सही हो जाएगा। एटी वन है, बजट 2023 में घोषित श्री अन्न योजना का उद्देश्य। श्री अन्न किसको बोल रहे हैं? श्री अन्न बोला जा रहा है मोटे अनाज को, ठीक है, मोटे अनाज को। मोटा अनाज कौन होता है? मोटा अनाज यानी ज्वार हुआ, बाजरा हुआ, ठीक है, रागी हुआ, ये सब मोटे अनाज हैं। ये वही अनाज हैं जिसको एक समय लोग कहा करते थे कि ये तो जानवरों का भोजन है, है ना, और आज यही भोजन खुद अपनी रोटी में मल्टी न्यूट्रिशन करने के लिए मिला के खा रहे हैं। तो इनका इंपॉर्टेंस अब समझ में आ रहा है। तो यहाँ पे ए ऑप्शन ठीक हो जाएगा। देखिए मोटे अनाज के उत्पादन को बढ़ावा देना, ठीक है। देखें एटी टू, निम्नलिखित फसलों में से किसको मोटे खाद्यान्न के अंतर्गत सम्मिलित किया जाता है? बाजरा मोटा अनाज है, मक्का मोटा अनाज है, ज्वार भी मोटा अनाज है, ठीक है, डी ऑप्शन यहाँ पे सही है। देखें एटी थ्री, निम्नलिखित राज्यों में से कौन सा एक मूंगफली उत्पादन में शीर्ष स्थान पर है? देखिए ये जो प्रोडक्शन वाले डेटा रहते हैं ये घटना चक्र का आता है अर्थ की, एग्जाम से पहले उसको देख लेना, सारे फैक्ट देख लेना, एक दो क्वेश्चन मिल जाते हैं। मूंगफली का प्रोडक्शन सबसे ज़्यादा गुजरात में, ठीक है, गुजरात पहले स्थान पर है, उसके बाद फिर राजस्थान का नंबर है और उसके बाद फिर तमिलनाडु का स्थान है। क्लियर है? चलिए एटी फोर देखें। एटी फोर है बीमा नियामक एवं विकास प्राधिकरण, जिसे I R D A I बोल रहे हैं, की स्थापना किस समिति की सिफारिश पर की गई थी? ये मल्होत्रा समिति थी 2000 में, ठीक है, 2000 में इस समिति का गठन हुआ था। पर्पस समझ ही रहे होंगे, जो पॉलिसी होल्डर हैं, ठीक है, उनके इंटरेस्ट को प्रोटेक्ट करना इसका काम रहता है। 85 यहाँ पे क्या है, यहाँ पे कुछ स्टैंडर्ड दिए हैं, आपको बताना है कि पर्यावरण से संबंधित कौन है, है ना, क्वालिटी से संबंधित कौन है, एनर्जी से संबंधित कौन है। ये अच्छा क्वेश्चन है, इसको मार्क करके चलना, ठीक है। देखिए ये जो पहले शुरुआत से ही कर लेते हैं, 9000 लिखा है I S O 9000, I S O समझते हैं इंडियन स्टैंडर्ड ऑर्गेनाइजेशन होता है। 9000 का मतलब है क्वालिटी से, ठीक है, ये क्वालिटी से संबंधित होता है। 14000 जो है ये पर्यावरण से संबंधित है, ये कितना इंपॉर्टेंट फैक्ट है, है ना। 31000, देखो कुछ फैक्ट है यहाँ पे, 31000 जो होता है ये जोखिम प्रबंधन से होता है। 31000 यहाँ पे जोखिम में लिख दे रहा हूँ, जोखिम प्रबंधन, तो इसके सामने जो खाद्य सुरक्षा लिखा है ये तो गलत हो गया।
और ये जो पचास हज़ार एक लिखा हुआ है ये ऊर्जा प्रबंधन से संबंधित है, ये बिल्कुल करेक्ट है, यहाँ पे सही पूछा था तो सी ऑप्शन यहाँ पे राइट हो जाएगा। बाकी वीडियो को पॉज कीजिए और अलग से सभी का याद रखिए। पर्यावरण चौदह हज़ार, ठीक है, क्वालिटी मैनेजमेंट ये नौ हज़ार और रिस्क मैनेजमेंट जो है ये इकतीस हज़ार। देखें एटी सिक्स उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा किस वर्ष तक उत्तर प्रदेश के कृषि निर्यात को दुगना करने का लक्ष्य है? क्वेश्चन तो शायद एक दो बार पूछा भी जा चुका है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है 2024 तक। चले एटी सेवन निम्नलिखित में से निम्नलिखित में लक्ष्य प्रतिशत से अधिक वृद्धि दर प्राप्त करने वाली पंचवर्षीय योजना बताइए। ये तो बहुत ही कठिन क्वेश्चन है ना, फाइव ईयर प्लान हमें थोड़ी ना याद रहेगा यार कि कौन सी योजना में क्या लक्ष्य था, है ना। याद रहेगा भी तो मोटा मोटा रहेगा, एग्जैक्ट फिगर तो नहीं याद रहने वाला। तो ये तो यार रटने वाला क्वेश्चन है, देख लीजिए। तीसरी पंचवर्षीय योजना जो थी यहाँ पे लक्ष्य टू पॉइंट वन का रखा गया था, अचीव जो हुआ वो थ्री पॉइंट सिक्स हुआ। अगर नमी की बात करें, यहाँ पे सातवीं लिखा है, सातवीं की बात करें तो यहाँ पे लक्ष्य फाइव परसेंट का था, अचीव हुआ सिक्स परसेंट। नमी देख लीजिए, नमी में सिक्स पॉइंट फाइव का यहाँ पे टारगेट था और अचीव जो हुआ फाइव पॉइंट सेवन परसेंट, तो यहाँ पे आपको डिक्रीमेंट दिख रहा है। और दसवीं योजना का यहाँ पे आठ परसेंट का टारगेट था और अचीव हुआ सेवन पॉइंट सिक्स। ये तीसरी वाली थोड़ा करेक्शन कर लीजिए, मैंने ये गलत लिख दिया। तीसरी जो तीसरा फाइव ईयर प्लान था यहाँ पे टारगेट था फाइव पॉइंट सिक्स का, ठीक है, फाइव पॉइंट सिक्स का, और अचीव हुआ टू पॉइंट एट परसेंट। तो यहाँ पे देख रहे हैं आप तीन ऑप्शन ऐसे हैं जहाँ पे टारगेट कुछ और था, ऑब्जेक्टिव और कुछ था, लेकिन उतना मिला नहीं, है ना। जैसे तीसरे में देखा टू पॉइंट एट ही प्राप्ति हुई, नवी में फाइव पॉइंट सेवन प्राप्ति हुई और यहाँ पे दसवीं में सेवन पॉइंट सिक्स प्राप्ति हुई। यहाँ पे सी ऑप्शन ही ऐसा है जहाँ पे टारगेट पाँच परसेंट का था और अचीव भी उससे ज़्यादा हुआ, तो यहाँ पे सी ऑप्शन सही है। देखें eighty eight I S F R बहुत इंपॉर्टेंट है ना, फॉरेस्ट रिपोर्ट के बारे में पूछ रहे हैं, दो हज़ार इक्कीस हर दो साल में लॉन्च की जाती है, तो दो हज़ार तेईस की फॉरेस्ट रिपोर्ट आ गई है कि नहीं आई है, जल्दी से बताइए कमेंट करके। यहाँ पे पूछा गया है कि न्यूनतम वन आवरण क्षेत्रफल वाला कौन सा राज्य है। वन आवरण पूछा है, वन आवरण यानी फॉरेस्ट कवर, दो चीज़ें पढ़ते हो ना फॉरेस्ट रिपोर्ट में, एक ट्री कवर पढ़ते हो, दूसरा फॉरेस्ट कवर पढ़ते हो। ट्री कवर यानी वृक्ष का आवरण यानी वृक्षा वृक्षावरण, और फॉरेस्ट कवर यानी वन आवरण। और सबसे कम फॉरेस्ट कवर किस स्टेट में है? सबसे कम फॉरेस्ट कवर है हरियाणा में, ठीक है, डी ऑप्शन यहाँ पे राइट है। देखें एटी नाइन केंद्रीय मंत्रिमंडल द्वारा निम्नलिखित में से किस वर्ष सार्वजनिक क्षेत्र की कंपनियों को महारत्न का दर्जा देने का निर्णय लिया गया? टोटल महारत्न अभी कितनी है, लेटेस्ट बताइए। लेटेस्ट आरईसी है ना, आरईसी सही बोल रहा हूँ, वेरीफाई करके बताइएगा। टोटल महारत्न कंपनी कितनी है, बारह है टोटल, ठीक है, और बारहवीं कौन सी है, ये लेटेस्ट आरईसी ही है, फिर भी एक बार इसको वेरीफाई कर लेना। महारत्न का दर्जा देने का निर्णय लिया गया था दो हज़ार दस में, ठीक। ये क्वेश्चन वैसे डिस्कस कर चुके हैं कई बार। देखें एटी नाइन हो गया ना, चलिए देखें नाइन्टी टू, यहाँ पर पूछा है वर्ल्ड इन्वेस्टमेंट रिपोर्ट निम्नलिखित में से किस संस्था द्वारा प्रतिवर्ष जारी की जाती है? वर्ल्ड इन्वेस्टमेंट रिपोर्ट आसान है, इंस्टीट्यूट का क्या नाम है, अंकटाड, ठीक है, अंकटाड। हेडक्वार्टर बताएंगे, हेडक्वार्टर इसका है जेनेवा में। जेनेवा एक शहर का नाम है ना, कहाँ का, स्विट्जरलैंड, ठीक है।
देखें 93 भारत समावेशी नवाचार कोष की स्थापना की गई, बताइए कब की गई थी? इसका नाम है India inclusive innovation fund, triple I F, India inclusive innovation fund स्थापना की गई थी 2014 में, ठीक है, ये ऑप्शन यहाँ पे सही है। 94 है, मानव विकास सूचकांक को बनाने में निम्नलिखित में से किस एक आधार का प्रयोग नहीं किया जाता है? ये तो देखो बहुत बैड क्वेश्चन है। ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स, बहुत सारे फैक्ट इसमें पूछे जाते हैं, बहुत सारे क्वेश्चंस बनते हैं इससे। सबसे पहली बात तो इस सूचकांक को, इस इंडेक्स को बनाता कौन है? इस सूचकांक को बनाने वाली संस्था है UNDP, United Nation Development Programme. और इस इंडेक्स को तीन पैरामीटर पे बनाया जाता है, है ना, तीन इंडिकेटर्स रहते हैं। पहला इंडिकेटर क्या है? लाइफ एक्सपेक्टेंसी, है ना, जीवन प्रत्याशा। दूसरा इंडिकेटर होता है एजुकेशन का, यानी शिक्षा हो गया, शैक्षिक स्तर हो गया। और तीसरा होता है per capita income, per capita income. तो यहाँ पे देख लीजिए कौन सा नहीं है, ये ऑप्शन राइट हो जाएगा। यहाँ पे चाइल्ड सेक्स रेशियो की कोई बात नहीं है, यहाँ पे यही पूछा गया था कौन सा आधार नहीं है, ये ऑप्शन यहाँ पे राइट है। देखें 95 यहाँ पे पूछा ट्रिम्स का विस्तारित रूप बताइए। ट्रिम्स यहाँ पे लिख लीजिए पहले ट्रिम्स। ट्रिम्स का मतलब है यहाँ पे ट्रेड रिलेटेड इन्वेस्टमेंट मेजर्स, ठीक है। कौन सा ऑप्शन हो जाएगा? सी ऑप्शन देखिए, ट्रेड रिलेटेड इन्वेस्टमेंट मेजर्स। ये एक तरह से आप लोग फैसिलिटी समझ लीजिए, ठीक है। फैसिलिटीज़ हैं डब्ल्यू टी ओ की ट्रेड से संबंधित, यानी ट्रेड, ट्रेड को जो चीज़ें डिस्टॉर्ट करती हैं, बाधित करती हैं, ये उन सब मेजर्स को एलिमिनेट करता है, ठीक है। देखें 96 देखें, 96 में यहाँ पर रीजनिंग के क्वेश्चंस आपको देखेंगे, कीजिए इसको जल्दी से कीजिए। 60 है, फिर 180 है, 90 है, 270 है। तो यहाँ पे साफ साफ दिख रहा है ना, 60 से 180 कैसे बन रहा है, मल्टीप्लाई बाई थ्री कर रहे हैं, और 90 से 270 कैसे बन रहा है, मल्टीप्लाई बाई थ्री कर रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पे कौन सी संख्या होगी जिसमें हम तीन से गुणा कर दें तो 405 आ जाए, तो 135 है, है ना, मल्टीप्लाई बाई थ्री कीजिए तो ये 405 आ जाएगा, यही करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए 97 देखिए, यहाँ पे कितने ऐसे चार हैं जिनके पहले सात है और जिनके बाद में तीन नहीं है। देख लेते हैं, चार को पकड़ लीजिए पहले, ठीक है, चार को मार कर लेते हैं, एक ये है और इसके बाद ये है, इसी तरीके से सारे चार जो है इनको मार कर लीजिए, यही है। अब इसके बाद देख लीजिए कि जिनके पहले सात है और बाद में तीन नहीं है, तो पहले सात है बाद में तीन नहीं है, यानी ये हमारा आंसर है, ठीक है। इसको देख लीजिए, पहले सात है बाद में तीन नहीं है, ठीक है, ये भी हमारा आंसर है। बाद पहले सात है बाद में तीन नहीं है, ठीक है, बाद में तीन नहीं है, ठीक है, ये भी हो गया। पहले सात है बाद में तीन नहीं है, लेकिन यहाँ पे तीन है, इसलिए इस पेयर को हम कैंसिल कर देंगे और एक पेयर ये बचा, पहले सात दिख रहा है बाद में तीन नहीं दिख रहा चार के, तो ये भी सही है, यानी चार पेयर हमें दिख रहे हैं ऐसे जिनके पहले सात है और बाद में तीन नहीं है। क्लियर है, ऑप्शन हो गया ए। देखिए 98, बताइए यहाँ पे और वन आउट यहाँ पे बताना है, विषम युग्म को चुनिए, बोतल, मदरा, गेंद, बल्ला, कप चाय और घड़ा पानी। क्लियर समझ में आ रहा? देखिए मदरा बोतल में रखी जाती है, ठीक है, पानी को घड़े में रखते हैं, चाय को कप में रखा जाता है, बल्ले को गेंद में नहीं रख सकते ना, है ना, ये तो बल्ला से तो खेला जाता है गेंद से, तो यही सबसे अलग है, बी ऑप्शन यहाँ पर राइट हो जाएगा। देखें 91, दो संख्याओं का एलसीएम और एचसीएफ क्रमशः बारह और एक सौ चवालीस है, यदि एक संख्या छत्तीस है तो दूसरी संख्या बताइए।
सबसे पहले तो इस क्वेश्चन में जो गलती है वो समझिए, है ना। एलसीएम और एचसीएफ क्रमशः बारह और एक सौ चवालीस बोल रहे हैं। ये कह रहे हैं कि एलसीएम बारह है और एचसीएफ एक सौ चवालीस है, ऐसे कैसे हो सकता है? ये तो गलत लिखा है ना। ये जो है ना एचसीएफ होगा और एक सौ चवालीस जो है ये एलसीएम है। क्लियर है? क्योंकि यार ये तो बेसिक सा फंडा है ना, एचसीएफ कभी भी बड़ा नहीं हो सकता एलसीएम से, ठीक है, ये तो सब समझते होंगे, ये कभी भी नहीं होगा। तो इस क्वेश्चन को आप आसानी से कर सकते हैं। सबसे आसान तरीका क्या है, आप ऑप्शन ऑप्शन से कीजिए, ठीक है। एक संख्या छत्तीस है, ठीक है, एक संख्या छत्तीस है, दूसरी संख्या आप यहाँ पे फोर्टी एट को उठाइए, कॉमन सेंस है, आप फोर्टी एट को ही उठाइए, चार सौ बत्तीस पे जाने की ज़रूरत नहीं है। इन दोनों संख्या में देख लीजिए, यहाँ पे सबसे बड़ी संख्या ऐसी कौन सी है जो दोनों को डिवाइड करती है? ऐसी संख्या बारह है। बारह के आगे ऐसी कोई भी संख्या नहीं है जो छत्तीस और अड़तालीस को कट करे, ठीक है, डिवाइड करे। तो जो सबसे बड़ी संख्या होती है जो दो संख्याओं को कट कर रही है वही उसका एचसीएफ होता है। तो यहाँ पे बारह क्या है, यहाँ पे बारह एचसीएफ है, और इन दोनों का आप एलसीएम निकालेंगे तो एलसीएम आ जाएगा एक सौ चवालीस, यानी ये क्वेश्चन को सेटिस्फाई कर रहा है, इसलिए उत्तर हो जाएगा फोर्टी एट। तरीका दूसरा भी होता है, जैसे आप जैसे फॉर्मूला होता है एलसीएम इंटू एचसीएफ जो होता है वो बराबर होता है दोनों संख्याओं के मल्टीप्लिकेशन के बराबर, ठीक है, पहली इंटू दूसरी संख्या, तो वैल्यू पुट कर देंगे तो आ जाएगा। सारी सारी वैल्यूज आपके पास हैं, एलसीएम दिया है, एचसीएफ दिया है, पहली संख्या की वैल्यू दी है, दूसरी संख्या आपको निकालनी है, दोनों का गुणा करके पहली संख्या से भाग कर देना तो उत्तर मिल जाएगा, ठीक है, कर लेंगे ना। चलिए नेक्स्ट कीजिए। सौ में क्या है, निम्नलिखित युग्मों में से किसमें वही संबंध है जो जी जे और क्यू यू के बीच में है। देखिए रिलेशन देख लीजिए, यहाँ पे दो टर्म्स हैं आपके पास, जी जे है और क्यू यू है। जी और जे में क्या क्या यहाँ पे डिफरेंस आपको दिख रहा है, यहाँ पे ए बी सी डी आप लिख लीजिए साइड में और यहाँ पे देख लीजिए, ये जी रहा और ये जे रहा, यानी प्लस थ्री का है, है ना, प्लस थ्री का। और क्यू यू में क्या चीज़ है, ये क्यू रहा और ये यू रहा, यानी प्लस फोर है, यहाँ पे प्लस फोर रहा, ठीक है। तो यहाँ पे भी वही रिलेशन रहना चाहिए पहली बात तो। तो देखो बी और सी ये तो गलत हो गया क्योंकि ये तो प्लस बनी है यहाँ पे, तो इसको तो देखना नहीं है, इसको कैंसिल कर दीजिए। ए ओ बी ये भी गलत हो गया। प्लस थ्री कौन सा, देखो ए के बाद डी लिखा हुआ है, ए के बाद डी, प्लस थ्री हमें साफ साफ समझ में आ रहा है। और एस डब्ल्यू भी देख लीजिए, एस ए रहा और डब्ल्यू ए रहा, ये प्लस फोर है, ठीक है। तो सी ऑप्शन भी यहाँ पे राइट है, लेकिन अभी डी ऑप्शन चेक कर लेना, ठीक है। डी और एच, डी और एच यहाँ पे प्लस फोर है तो ये गलत है, सी ऑप्शन यहाँ पे हमारा राइट है, ठीक है। सिंपल होते हैं इस तरह के क्वेश्चन। वन जीरो वन देखें, यहाँ पे भी एक सीरीज दी हुई है, बताना यहाँ पे क्या आएगा। यहाँ पे तीन लेटर के बारे में पूछा है, एम टी डब्ल्यू टी लिखा हुआ है, ए बी सी डी देखो हम लोगों ने ऊपर लिखा है, यहाँ से आप देख सकते हैं। एम कितने नंबर पे आता है, तेरह नंबर पे आता है, ठीक है। और टी कितने नंबर पे है, आर का नंबर अठारह होता है तो टी बीस पे हो गया। अब यहाँ पे एम से टी देखिए, एम से टी में कितना फ़र्क दिख रहा है, यहाँ प्लस सेवन है, ठीक है, प्लस टी के बाद डब्ल्यू देख लीजिए, टी के बाद डब्ल्यू ये प्लस थ्री है, ठीक है। और डब्ल्यू से फिर टी, यानी ये फिर से वापस आ रहे हैं, यानी माइनस थ्री, ये कोई लॉजिक लग नहीं रहा, plus seven plus three minus three, ठीक है। फिलहाल अभी जो लॉजिक हमें दिख रहा है यही दिख रहा है। ऑप्शंस में देखिए इस तरीके का कुछ है, एफ एस टी यहाँ पे सेम लेटर है, देखो चारों ऑप्शंस में।
और एफ़ की स्थिति बिल्कुल स्टार्टिंग में होती है, एस की स्थिति लास्ट में है, यानी प्लस सेवन की स्थिति तो नहीं है। इसका मतलब है कि यहाँ पे कुछ और ही लॉजिक लग रहा है। यहाँ पे जो सॉल्यूशन में दिया है इस तरह का क्वेश्चन देखो, वैसे ए बी सी डी वाले जो क्वेश्चन रहते हैं पूछा तो नहीं जाता है, जैसा कि ये पूछा गया है। यहाँ पे एम का मतलब इन्होंने मंडे बताया, टी का मतलब ट्यूसडे, वेडनेसडे, थर्सडे, यानी ये डे, डे, डेज के यहाँ पे नाम पूछ लिए इन्होंने। थर्सडे के बाद फ्राइडे आ जाएगा, सैटरडे और संडे। तो ये थोड़ा सा लॉजिक जो है ना वो आउट ऑफ सेंस है, क्योंकि नॉर्मली ए बी सी डी में हम लोग वही देखते हैं कि कितना लेटर जंप कर रहा है किस लेटर से, है ना, इसी तरीके से होते हैं सब सवाल। खैर यहाँ पे इस तरीके से पूछा है तो ध्यान रखना कि ऐसे भी पूछा जा सकता है। देखो था बहुत आसान सा क्वेश्चन, अगर ए बी सी डी में जूझे रहते तो ये शायद हम लोग नहीं कर पाते। तो यहाँ पर राइट आंसर भी हो जाएगा, ठीक है। चलिए, वैसे स्ट्राइक करने वाली बात है, स्ट्राइक तो एक नज़र में भी स्ट्राइक कर जाता है और कभी-कभी नहीं भी करता है तो फिर उसमें जूझे रहते हैं। ये सवाल कुछ ऐसे ही होते हैं रीजनिंग वाले। देखें 102, दो अमेरिकी जा रहे हैं, एक दूसरे के बेटे का पिता है, दोनों में क्या संबंध है? दूसरे के बेटे का पिता है ना, क्या है ये तो सिंपल, ये हस्बैंड और वाइफ है, ठीक है, हस्बैंड वाइफ है, पति पत्नी हो जाएगा डी ऑप्शन। चलिए 103 देखें, चलिए 103 देखें। एक पिता की उम्र उसके पुत्र की उम्र की नौ गुनी है, कोई दिक्कत नहीं, पुत्र की आयु हमने एक्स मान ली, ठीक है, पिता की एज कितनी हो जाएगी, नौ गुनी बता रहे हैं, तो पिता की उम्र नौ एक्स हो गया। माता की उम्र उस पुत्र की आठ गुनी है, तो ठीक है ये एट एक्स हो गया। क्लियर है इतना? अभी कह रहे हैं पिता और माता की उम्र का योगफल फिफ्टी बना, ठीक है, एक इक्वेशन बना लेते हैं हम लोग और यहाँ पे एक्स की वैल्यू निकल जाएगी। नौ और आठ कितना होता है, सत्रह, है ना, तो यहाँ पे एक्स की वैल्यू कितनी आ जाएगी, fifty one divide by seventeen, ये एक्स की वैल्यू आ गई तीन। अब यहाँ पे अलग अलग एज निकाल लीजिए। पुत्र की आयु चूंकि एक्स ही थी तो एक्स की वैल्यू तीन आई, तो पुत्र की एज तीन साल हो गई। पिता की उम्र नौ एक्स थी तो नौ तिया सत्ताईस, ये सत्ताईस साल के हो गए। माता हो गई आठ तिया चौबीस साल की, ठीक है। पुत्र की उम्र क्या होगी, तीन साल, डी ऑप्शन सही है। चलिए एक सौ चार देखिए, इस तरीके के सवाल डिस्टर्ब करते हैं, कभी कभी तो बहुत ही आसान आ जाएगा आपको, आपको तुरंत स्ट्राइक कर जाएगा। इनमें करते क्या हैं, या तो रो वाइज देखते हैं या फिर कॉलम वाइज देखते हैं। अब चूंकि यहाँ पे मिडिल वाला जो कॉलम है इसमें संख्याएं बड़ी हैं तो पहले कॉलम को जोड़ेंगे, दूसरे कॉलम को जोड़ेंगे, अगर ये चीज़ आ रही है तो ठीक है। नौ और पाँच सत्रह नहीं होता है, यानी ये लॉजिक गलत है। सात और तीन इक्कीस नहीं हो रहा है, गलत है, तो दूसरा लॉजिक पे हम लोग चलेंगे। अगर तीनों संख्याओं को जोड़ेंगे, देखिए हाँ, सत्रह पाँच बाईस होता है, बाईस और नौ इकतीस होता है, ठीक है। ये रो वाइज जोड़ दीजिए, तीन प्लस इक्कीस प्लस सात, ये भी इकतीस होता है। इनको जोड़िए, ये भी इकतीस होता है, और इनको जोड़िए तो अब चूंकि तीन रो का यहाँ पे एडिशन थर्टी वन है तो चौथा ऑब्वियसली यहाँ पे थर्टी वन आना चाहिए। तो छः प्लस दस तो दिया, यानी सिक्सटीन हमारे पास है, इकतीस चाहिए है, तो सोलह में कितना जोड़ दें कि इकतीस आ जाए, बताइए जल्दी से, पंद्रह हो जाएगा, ठीक है। सी ऑप्शन यहाँ पर राइट है, यहाँ पे क्वेश्चन मार्क की जगह पंद्रह होना चाहिए। चलिए देखें एक सौ पाँच, ये क्वेश्चन देखिए बहुत आसान होते हैं, आप पढ़ते जाइए और फिगर बनाते जाइए, आपको उत्तर मिल जाएगा। कृष्णा अपने घर से एक किलोमीटर पूर्व की ओर चला, ये कृष्णा है, ठीक है, एक किलोमीटर पूर्व की ओर चला दीजिए, यही है ना ईस्ट, एक किलोमीटर हो गया है। उसके बाद लिखा है पुनः एक किलोमीटर उत्तर, ठीक है, नॉर्थ चला दिया एक किलोमीटर, पुनः दो किलोमीटर पूर्व, फिर से पूर्व चला दीजिए, दिख रहा है ना यहाँ पे, ये दो किलोमीटर चला दिया, फिर तीन किलोमीटर दक्षिण में चला दीजिए, ठीक है, यहाँ तक एक हो गया, और दो और चला दीजिए, ये टोटल हो गया तीन किलोमीटर।
ये तो एक रहेगा ना, क्योंकि ये बराबर है, ठीक है, एक हो गया, ये दो हो गया, टोटल हो गया तीन। अब देखिए तीन किलोमीटर पश्चिम की ओर चला, अब पश्चिम चलाइए, पश्चिम चला दीजिए, दो यहाँ तक है, ठीक है, क्योंकि इसके पैरेलल भी देखोगे ना, ये दो यहाँ तक हो गया, एक और चला दीजिए, मतलब वो इसी अपने अपने पुरानी पोजीशन के बिल्कुल पैरेलल में आ गया, ठीक है। उसे अपने घर से पहुँचने के लिए किस दिशा में कितना चलना चाहिए? अब यहाँ पे उसकी स्थिति क्या है, मैं जूम कर दे रहा हूँ। अभी कहाँ पे है, इस पॉइंट पर है। घर कहाँ पे है, ये है, ये जो पॉइंट मैं लिख रहा हूँ ये घर है। बी पॉइंट जो है ये अभी है, तो बी से आपको एक ही तरफ चलना है, तो डायरेक्शन तो पता चल गया, उत्तर चलेगा। और बी से ए की दूरी कितनी है, साफ साफ दिख रही है, ये दूरी कितनी है, दो किलोमीटर है ना, ये दो किलोमीटर चली आ रही है यहाँ से, यहाँ से हमें पता चला दो किलोमीटर है, क्लियर है। तो यहाँ पे उत्तर क्या हो गया, दो किलोमीटर हो गया, और डायरेक्शन होगी नॉर्थ, यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा डी। चलिए एक सौ छः देखिए, सर्वथा भिन्न को चुनिए। अंगूठी है, चूड़ी है, प्लेट है और टायर है। तो अंगूठी भी पहनने वाली चीज़ है, चूड़ी भी पहनते हैं, टायर भी पहनाते ही हैं रिम पर, है ना। प्लेट राइट आंसर हो जाएगा। और दूसरा तरीका भी है, अंगूठी का शेप को देख लीजिए, सारे राउंड शेप में है या फिर छल्लेदार हैं, ठीक है, प्लेट का ऐसा सीन नहीं होता। एक सौ सात देखिए, किसी घड़ी में तीन बजकर बारह मिनट से छः बजे तक समय बदलने में घंटे की सुई कितने अंश घूम जाएगी? ठीक है, घड़ी को आप देख ही रहे हैं, ठीक है, थ्री सिक्सटी घूमती है घड़ी, थ्री सिक्सटी डिग्री घूमती है। इतना घूमने में कितना यहाँ पे टाइम लगता है, बारह घंटा, ये चीज़ है। यानी घंटे वाली जो सुई है उसको बारह घंटा लगता है थ्री सिक्सटी राउंड करने में। अगर मिनट वाली सुई की बात करें तो उसे सिक्सटी मिनट लगते हैं, ठीक है, उसे सिक्सटी मिनट लगते हैं। और अगर सेकंड वाली सुई की बात करें तो उसे साठ सेकंड लगते हैं थ्री सिक्सटी कवर करने के लिए। चूँकि यहाँ पे घंटे की सुई की बात हुई है तो हम लोग घंटे पे चलते हैं, ठीक है, बारह घंटे बराबर थ्री सिक्सटी डिग्री, ये समझ में आ रहा। अगर एक घंटे का निकालें, एक घंटे में जो घंटे वाली सुई है, पिन है, वो कितना घूम लेगी, कितने डिग्री घूम लेगी, सिंपल बारह से भाग कर दीजिए, यानी कितना आया, तीस डिग्री। चलो इसको मिनट में निकाल लेते हैं। मिनट में निकालेंगे तो हम एक घंटे की जगह सिक्सटी मिनट कर लेंगे और ये बराबर में तीस डिग्री ही रहेगा। अब एक मिनट निकालें, एक मिनट का समय निकालें, एक मिनट में घंटे वाली सुई कितना राउंड कर लेती है, तो तीस डिग्री बाई सिक्सटी आ जाएगा, ठीक है, डिवाइड कर देना नीचे, नीचे ले जाना सिक्सटी को, तो ये आ जाएगा आधा डिग्री, ठीक है, आधा डिग्री, यानी घंटे की सुई एक मिनट में आधा डिग्री रोटेट कर जाती है। अब आप आसानी से कर लेंगे। अब तीन बजकर बारह मिनट से छः बजे तक का आप निकाल लीजिए समय। और वैसे भी और वैसे भी बारह से तीन की बात करें तो नब्बे डिग्री है, तीन से छः की बात करें तो तो भी नब्बे डिग्री है, छः से नौ की बात करें तो भी नब्बे डिग्री है। यानी मैक्सिमम जो कोण बन रहा है वो तो नब्बे डिग्री ही रहेगा, है ना, नब्बे प्लस तो रहेगा ही नहीं। क्योंकि यहाँ पे तीन बज के बारह मिनट भी है तो नब्बे से और भी कम रहेगा, तो एक सौ पाँच डिग्री हटा दो यार, है ना, नाइन्टी नाइन डिग्री हटा दो और नब्बे भी हटा दो, नब्बे तो नहीं रहेगा, नब्बे तो तब रहता जब तीन और छः के बीच का कोण पूछता, बिल्कुल एग्जैक्ट, है ना, क्योंकि तीन बज के बारह मिनट का सीन है ना, तो थोड़ा सा कम आएगा। तो एक ही ऑप्शन दिख रहा है, कुछ भी नहीं करना था आपको इसमें। ये कैलकुलेशन जो दुनिया भर की की है इसका कोई मतलब नहीं है।
तो क्वेश्चन को सॉल्व करने से पहले ऑप्शंस पे जरूर नज़र डाला कीजिए। तो यहाँ पर राइट आंसर हो गया 84 डिग्री, ठीक है। और वैसे जो तरीका हम लोग कर रहे थे, एक मिनट में आधा डिग्री घूम रही थी ना सुई, ठीक है, तीन बज के बारह मिनट और छः के बीच का टाइम निकालना और उसमें आधा डिग्री से गुणा कर देना, तो 84 आ जाएगा, ठीक है। चलिए 108 देखिए, 108 देखें, यहाँ पे थोड़ा ब्लर है क्या, मैं लिख दे रहा हूँ यहाँ पे फिर से। ए की पावर एक्स बराबर बी है। हाँ, एक चीज़ ध्यान रखिए, अलजेब्रा के क्वेश्चन ए आते हैं, ठीक है, RO ARO में अलजेब्रा के क्वेश्चन एक दो मिले मिलते हैं, हाँ, खासतौर से गुणनफल वाले जो क्वेश्चन रहते हैं वो वो मिलते हैं। और ए बी की पावर वाई बराबर ए लिखा हुआ है, तो एक्स वाई की वैल्यू आपको बताना है। अब इससे आसान प्रश्न नहीं पूछेगा, ठीक है, अलजेब्रा में। मान लीजिए एक्स बराबर वन है यहाँ पे, ठीक है, अगर एक्स बराबर वन है तो ये चीज़ क्या हो जाएगी, ए बराबर बी हो जाएगा, ठीक है। और हमने वाई बराबर भी वन माना है, ठीक है, एक्स बराबर वन माना और वाई बराबर भी वन मान लिया, तो दूसरी इक्वेशन जो है यहाँ पे बी बराबर ए हो जाएगा, यानी जो पहली इक्वेशन में ए बराबर बी था वही चीज़ तो दूसरी इक्वेशन में भी आया, बी बराबर ए या फिर ए बराबर बी कह लीजिए, एक ही बात है। इसका मतलब है कि एक्स बराबर वन भी सही रखा है, वाई बराबर वन भी सही रखा है, तो एक्स वाई की वैल्यू क्या हो जाएगी, हमने वन लिया था, वन इंटू वन बराबर वन, तो यहाँ पे ए ऑप्शन राइट हो जाएगा। चलिए एक सौ नौ देखिए, निम्नलिखित परितंत्रों में से किस एक की उत्पादकता सर्वाधिक है। सबसे पहले तो ये यूनिट आप समझिए, प्रोडक्टिविटी की जो यूनिट है ग्राम कार्बन प्रति मीटर स्क्वायर प्रति ईयर, इसका मतलब है कि एक साल में एक मीटर स्क्वायर के दायरे में कितना कार्बन, मतलब कितने अमाउंट में कार्बन यहाँ पे प्रोडक्शन होता है किसी भी इकोसिस्टम के द्वारा। अब वो इकोसिस्टम कुछ भी हो सकता है, मैंग्रोव हो सकता है, ग्रासलैंड हो सकता है, लेक हो सकता है, ओशंस हो सकता है, ठीक है। तो आपको ध्यान रखना है यहाँ पे कि सबसे ज़्यादा जो प्रोडक्टिविटी है वो है मैंग्रोव की, ठीक है, मैंग्रोव की। मैंग्रोव की अगर प्रोडक्टिविटी आप जानेंगे तो ये अमाउंट थोड़ा सा आप लोग ध्यान रखें, ठीक है, बहुत एग्जैक्ट नहीं फिगर याद रखना है, बट मोटे मोटे तौर पर याद रखें कि इसकी जो प्रोडक्टिविटी होती है वो तैंतीस सौ से छः हज़ार ग्राम कार्बन, ठीक है, ग्राम कार्बन प्रति मीटर स्क्वायर प्रति, यानी हर साल में एक मीटर स्क्वायर के दायरे में ये इतने इतने ग्राम कार्बन प्रोडक्ट प्रोडक्शन इसका उत्पादन कर देता है, ठीक है। कार्बन का मतलब यहाँ पे नेगेटिव तौर पे मत लेना, ठीक है, कार्बन का मतलब यहाँ पे है बायोमास प्रोडक्शन से, ठीक है, ऑर्गेनिक मैटर से है। प्रोडक्टिविटी, प्रोडक्टिविटी क्या है, productivity rate of organic matter होता है ना, रेट ऑफ ऑर्गेनिक मैटर और बायोमास प्रोडक्शन यही चीज़ होती है। देखिए दूसरा स्थान आता है ग्रासलैंड का, घास के मैदान का। घास के मैदान, घास का मैदान जो बायोमास प्रोडक्शन करता है या फिर ऑर्गेनिक मैटर प्रोड्यूस करता है, इसका जो अमाउंट है वो है 160, ठीक है, 160 ग्राम कार्बन प्रति मीटर स्क्वायर प्रति ईयर, क्लियर है। और अगर आप तीसरे स्थान पर लेंगे तो तीसरे स्थान पर आता है लेक्स, ठीक है, लेक्स, और चौथे स्थान पर आता है ओशन। ओशन ऐसा ऐसा तो नहीं लग रहा कि इनको सबसे पहले स्थान पर होना चाहिए था, मैंग्रोव के बाद होना चाहिए था, नहीं, ओशन की जो प्रोडक्टिविटी है ऑर्गेनिक मैटर को प्रोड्यूस करने की वो है 50, ठीक है, 50 ग्राम, 50 ग्राम कार्बन प्रति मीटर स्क्वायर प्रति ईयर, क्लियर है, हो जाएगा। तो यहाँ पे क्या पूछा था, सर्वाधिक पूछा था, सर्वाधिक हो जाएगा मैंग्रोव। अगर सबसे कम पूछता, सबसे कम पूछता तो क्या लगाते, सबसे कम महासागर लगाते आप, क्लियर है। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान रखना, किसी भी तरीके से क्वेश्चन पूछा जा सकता है। चलिए one zero sorry one one zero देखें, देखें 110 राष्ट्रीय साक्षरता मिशन का स्थापना वर्ष बताएं।
फैक्चुअल क्वेश्चन है 1988। फिर 2009 में इसी की जगह पर दूसरा मिशन आया, साक्षर भारत मिशन, ठीक है, साक्षर भारत मिशन। चूंकि यहाँ पर राष्ट्रीय साक्षरता मिशन पूछा था तो ninety, nineteen eighty eight correct answer है। अगर साक्षर भारत मिशन पूछता तो फिर आंसर हो जाता 2009। क्लियर है? देखें 111, उत्तर प्रदेश में सिंचाई जो होती है सबसे ज़्यादा नलकूपों के माध्यम से होती है। नलकूप यानी ट्यूबवेल, ठीक है, ट्यूबवेल, ये बात तो सही है। 80% कंट्रीब्यूशन है ट्यूबवेल्स का उत्तर प्रदेश में, 80%। प्रदेश में इसका प्रयोग सन 1930 में सर्वप्रथम सहारनपुर से शुरू हुआ था। ये बात गलत है, सहारनपुर नहीं है, यहाँ पे मेरठ होना चाहिए था, ठीक है, मेरठ। तो दूसरी बात यहाँ पे गलत हो जाएगी, केवल एक उत्तर हो जाएगा। यहाँ पे ट्यूबवेल के बाद किसका स्थान आता है? पहला ट्यूबवेल हो गया, ट्यूबवेल, दूसरा फिर यहाँ पे नहर हो जाता है, ठीक है, नहर। चलिए 112 देखें। मर्कासोर एक मुक्त व्यापार संगठन है, आसान है ये तो, जल्दी से बता दीजिए। ये संगठन South America, South America continent की कंट्रीज़ का है, ठीक है। आ, ये जो शुरुआत की गई थी अर्जेंटीना, ब्राज़ील और उरुग्वे द्वारा। क्लियर है? राइट आंसर डी हो जाएगा। देखें 113, गोमती नदी किस स्थान पर गंगा नदी से मिल जाती है? बताएं। गाजीपुर। एक लेक का नाम बताइए, फुलर है ना, फुलर लेक है, कहाँ पे है? ये पीलीभीत में है, पीलीभीत में, यहीं से निकलती है और ये मिलती है गंगा नदी से गाजीपुर में। उस जगह का नाम याद रखें, चूँकि उत्तर प्रदेश का क्वेश्चन है तो ये जगह पूछा जा सकता है। उस जगह का नाम है कैथी, ठीक है, कैथी नामक स्थान पर गंगा नदी में मिल जाती है। चलिए 114 देखें। नॉन फायर प्लास्टिक किले, किले जो है, किले समझते हैं ना, उत्तर प्रदेश के किस क्षेत्र में पाया जाता है? नॉन फायर प्लास्टिक किले के लिए फेमस है मिर्ज़ापुर, ठीक है, उन्होंने क्षेत्र ही बता दिया, मकरी और खो क्षेत्र, ये ऑप्शन यहाँ पर राइट है, इंपॉर्टेंट है, ये याद रखना। ये मिनरल से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है। जैसे ये सोनराई क्षेत्र लिखा है ललितपुर का, यहाँ पे क्या है? कॉपर, ठीक है, कॉपर के लिए फेमस है, याद रखना, कई बार पूछा है। यहाँ पे भीकम, भीकमपुर क्षेत्र ये जो है, भीकमपुर क्षेत्र ललितपुर का, ये फेमस है गोल्ड के लिए। और कजराहट क्षेत्र ये सोनभद्र में है, डोलोमाइट के लिए, डोलोमाइट। क्लियर है? चलिए, और ललितपुर किस लिए फेमस है? यूरेनियम के लिए। ये आजकल ये क्वेश्चन बहुत पूछा जाता है। यूरेनियम के रिजर्व यहाँ पे खोजे गए हैं। उत्तर प्रदेश में सबसे कम पॉपुलेशन डेंसिटी कौन से जिले की है? इसी की है ना, ललितपुर की, एलटीपी। और तमाम क्वेश्चन बनते हैं ललितपुर से, तो ध्यान रखना। यूपी स्पेशल में आप लोगों ने पढ़ के रखा होगा। 115 देखें, प्रोजेक्ट एलिफेंट के अंतर्गत उत्तर प्रदेश एलिफेंट रिजर्व की स्थापना कब की गई थी? 2009 में। फैक्चुअल क्वेश्चन है ये, होमवर्क है आपका, जल्दी से बताइए। Latest, latest elephant reserve of UP comment करके बताइए, करंट का क्वेश्चन है। देखिए नेक्स्ट देखिए 116 देखिए, जनगणना 2011 के अनुसार उत्तर प्रदेश की कुल कार्यशील जनसंख्या के कितने प्रतिशत लोग कृषि एवं संबद्ध क्षेत्र में नियोजित हैं? ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूछा भी जा चुका है एक बार, ये आपको फैक्ट याद रखना है, 59.3%, ठीक है, इतने प्रतिशत लोग उत्तर प्रदेश में हैं जो कृषि एवं संबद्ध क्षेत्र में ये नियोजित हैं, ठीक है, बी ऑप्शन यहाँ पर राइट हो जाएगा। देखें 117, 117 में है उत्तर प्रदेश औद्योगिक निवेश एवं रोजगार प्रोत्साहन नीति 2017 के तहत राज्य निवेश प्रोत्साहन बोर्ड का गठन किसकी अध्यक्षता में किया गया? चेयरमैन पूछा गया है इस बोर्ड के, राज्य निवेश प्रोत्साहन board S I P B, state investment promotion board, ठीक है। 117 का बताइए क्या होगा आंसर। इसकी जो चेयरमैनशिप करते हैं सीएम करते हैं, ठीक है, मुख्यमंत्री करते हैं, बी ऑप्शन राइट हो जाएगा। एक सौ अठारह देखें, Indian Institute of Handloom Technology, कई बार पूछा गया है क्वेश्चन, ठीक है, यूपी स्पेशल से ये मार्क करके क्वेश्चन चलना आसान है, बट ये वाराणसी में है। हैंडलूम टेक्नोलॉजी का जो संस्थान है ये बनारस में है। इस तरह के इंस्टीट्यूट पूछे जाते हैं, आप लोगों ने देखा होगा। देखिए मैं यहाँ पर रिवाइज करा दे रहा हूँ आपका शॉर्ट में, मैं यहाँ पर लिख नहीं रहा हूँ, मैं बता दे रहा हूँ। जैसे कपड़ा अनुसंधान संस्थान की बात करें तो गाजियाबाद में है, ठीक है। Central, central pulp and paper research institute के बारे में पूछा जाता है तो सहारनपुर हम लोग पढ़ते हैं, ठीक है। लखनऊ में बहुत सारे संस्थान हैं, जैसे केंद्रीय औषधि अनुसंधान संस्थान, सी डी आर आई बोलते हैं ना, C D R I, central drug research institute, ये लखनऊ में है। अगर भारतीय गन्ना अनुसंधान की बात करें तो ये भी लखनऊ में है। भारतीय विष विज्ञान, एक विष विज्ञान पढ़ते हैं, ये भी लखनऊ में है, ठीक है। राष्ट्रीय वनस्पति अनुसंधान संस्थान, ये भी लखनऊ में है। तो इस तरीके के जो अनुसंधान है, ये अनुसंधान संस्थान होते हैं, ये पूछे जाते हैं। कानपुर में दलहन अनुसंधान पूछा जाता है, ठीक है। ये जो पल्स का रिसर्च इंस्टीट्यूट है, चीनी, चीनी रिसर्च इंस्टीट्यूट, ये भी कानपुर में है। देखिए गन्ना वाला लखनऊ में है और चीनी वाला कानपुर में है, ये ध्यान रखना। एक क्वेश्चन पूछा जाता है बीवी गिरी, है ना, बीवी गिरी राष्ट्रीय श्रम संस्थान, ये ग्रेटर नोएडा में, ठीक है, ग्रेटर नोएडा में। केंद्रीय बकरी अनुसंधान पूछा जाता है तो ये मथुरा में लगाना। बकरी अनुसंधान संस्थान ये मथुरा में लगाना है, बरेली में, इज्जत नगर में नहीं, ठीक है। इज्जत नगर में पक्षी अनुसंधान संस्थान है, पक्षी अनुसंधान संस्थान है और साथ में पशु चिकित्सा अनुसंधान संस्थान है बरेली में, इज्जत नगर में। तो ये जो पशु चिकित्सा अनुसंधान संस्थान है ये बरेली में, इससे कंफ्यूज नहीं होना है। ये मतलब मथुरा और बरेली में, इन दोनों में कंफ्यूजन होता है ना, बकरी का पूछता है तो लगता है ये बरेली में है, तो ये ध्यान रखना थोड़ा। भारतीय चारागाह पूछा जाता है, एक, एक फॉडर वाला जो इंस्टीट्यूट है चारागाह, ये झांसी का है, ठीक है। पान अनुसंधान ये महोबा का है। इलाहाबाद में कुछ है, इलाहाबाद में हरिश्चंद्र अनुसंधान संस्थान है, ठीक है। बनारस में अभी आपने देखा, बनारस में एक जो, ये तो देख लिया हैंडलूम वाला, इसके अलावा वेजिटेबल का है ना, वेजिटेबल का भारतीय सब्जी अनुसंधान संस्थान ये बनारस में है। भारतीय हथकरघा तकनीकी संस्थान ये भी बनारस में है, ठीक है। तो ये सब याद रखना। हाँ, एक आगरा का इंस्टीट्यूट है केंद्रीय कुष्ठ रोग संस्थान, ये आगरा में है, कुष्ठ रोग ये आगरा लगा देना, ठीक है। चलिए देखें एक सौ उन्नीस जनगणना दो हज़ार ग्यारह के अनुसार निम्नलिखित में से किस एक की जनसंख्या की दशकीय वृद्धि डिकेडल ग्रोथ रेट जो है, डिकेडल ग्रोथ रेट सर्वाधिक रही, बताइए। आसान सा क्वेश्चन है, कई बार पूछा जा चुका है क्वेश्चन तो, है ना। यहाँ पे दादरा नगर हवेली करेक्ट आंसर हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पे यूटी भी है ना, यूनियन टेरिटरी भी ऑप्शंस में है, तो यहाँ पे दादरा नगर हवेली हो जाएगा। अगर ये ऑप्शन में नहीं होता तब करेक्ट आंसर हो जाता मेघालय, ठीक है, तब करेक्ट आंसर हो जाता मेघालय। यानी स्टेट्स में मेघालय का स्थान पहले है जहाँ पे डिकेडल ग्रोथ ज़्यादा रही है, और यूटीज़ में दादरा नगर हवेली की। एक सौ बीस है कौन सी जनजाति सोनभद्र में नहीं पाई जाती? पहरिया सोनभद्र की है, बैगा सोनभद्र की है और खरवार भी सोनभद्र की है। सहरिया ये ललितपुर से बिलोंग करती है, ठीक है, ललितपुर।
चलिए एक सौ इक्कीस देखें, किस देश द्वारा बड़ी बिल्लियों के लिए international big cat alliance IBCA की गठन की घोषणा की गई? अप्रैल 2023 की ये न्यूज़ है, खबर है, इसका करेक्ट आंसर है ए ऑप्शन, ठीक है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, international big cat alliance Bharat. एक सौ बाईस अप्रैल 2023 में निम्नलिखित में से कौन सा यूरोपीय देश नाटो का इकतीसवां सदस्य बना? अगर कुछ इसके बाद भी अपडेट होगा तो बताइएगा, ठीक है। यहाँ पे इकतीसवां सदस्य क्रोएशिया। नाटो में मेंबर कितने हैं टोटल? टोटल अभी देखा क्वेश्चन के हिसाब से तो अभी इकतीस हैं, ठीक है। अगर कुछ और मेंबर हुए होंगे तो उतने मेंबर हो जाएंगे। हेडक्वार्टर पूछा जाता है तो ध्यान रखें, हेडक्वार्टर है ब्रुसेल्स में, ठीक है, बेल्जियम की कैपिटल है ब्रुसेल्स। देखें one twenty three, one twenty three में अप्रैल 2023 में Christina Koch mission Artemis two के तहत चंद्रमा पर जाने वाली पहली महिला अंतरिक्ष यात्री बनी। वह किस देश की निवासी हैं? और ये क्रिस्टीना कोच जो हैं ये अमेरिका की हैं, ठीक है, बी ऑप्शन यहाँ पे राइट है। 124 है, अप्रैल 2023 में किस पूर्वोत्तर भारतीय राज्य के किबूथू गांव से केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह द्वारा वाइब्रेंट विलेज प्रोग्राम का शुभारंभ किया गया? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मार्क कीजिए, इसका करेक्ट आंसर है, बताइए जल्दी से, अरुणाचल प्रदेश। 125 अप्रैल 2023 में world tree rich city, world tree rich city में भारत के किस शहर को शामिल किया गया? इसको भी मार्क कीजिए, इंपॉर्टेंट है, सुपर इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। करेक्ट आंसर है मुंबई, ठीक है। देखें 126 हाल ही में देश के पहले पीएम, पहले पीएम मित्र पार्क, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होते हैं, मित्र पार्क से पूछे जाते हैं कि स्थापना हेतु किस राज्य ने केंद्र के साथ एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए। तमिलनाडु ऐसा स्टेट है जिसने अभी समझौता किया है केंद्र के साथ। 127 है, अप्रैल 2023 में आयोजित वर्ल्ड वैक्सीन कांग्रेस 2023 में भारतीय वैक्सीन निर्माता कंपनी भारत बायोटेक को वैक्सीन इंडस्ट्री एक्सीलेंस पुरस्कार से सम्मानित किया गया। देखिए एक बात यहीं से सीख लीजिए कि किस भारतीय कंपनी को वैक्सीन इंडस्ट्री एक्सीलेंस पुरस्कार से सम्मानित किया गया, भारत बायोटेक लगा देना। ये पूछा गया कि सम्मेलन कहाँ पे आयोजित हुआ, ठीक है, आयोजन स्थल पूछ रहा है, वेन्यू पूछ रहा है। ये हुआ था यूएसए वाशिंगटन में। देखें twenty eight, one twenty eight है, टाइम पत्रिका द्वारा अप्रैल 2023 में जारी टाइम्स 100 रीडर पोल में किस भारतीय बॉलीवुड अभिनेता को शीर्ष स्थान प्राप्त हुआ? पहला स्थान प्राप्त हुआ है शाहरुख खान को, ठीक है। चलिए 129 देखें, 129 है, अप्रैल 2023 में निम्नलिखित में से किस देश को UNSC United Nation Security Council की अध्यक्षता सौंपी गई? बताएं। रूस को। 130 देखें, अप्रैल 2023 में निम्नलिखित में से कौन श्रीलंका एवं न्यूजीलैंड के मध्य खेली गई पुरुषों की टी ट्वेंटी श्रृंखला में अंपायरिंग करने वाली पहली महिला अंपायर बनी? ये इंपॉर्टेंट है, मार्क करना। वन ट्वेंटी, वन थर्टी का क्या हो जाएगा? किम कॉटन, इनका नाम है किम कॉटन।
और ये निवासी हैं न्यूजीलैंड की, ठीक है, न्यूजीलैंड। देखिए वन थर्टी वन, दो हज़ार तेईस में, अप्रैल 2023 में कोप इंडिया 2023 मार्क कीजिए, इंपॉर्टेंट है, कोप इंडिया 2023 नामक वायु सैन्य अभ्यास भारत और किस देश के मध्य आयोजित किया गया? कोप इंडिया होता है इंडिया और यूएसए के मध्य, ठीक है, बी ऑप्शन। एक सौ बत्तीस देखें, 2023 में, अप्रैल 2023 में केंद्र सरकार द्वारा टीवी टीवी सोमनाथन समिति का गठन किया गया। कमेटी से एक क्वेश्चन रहता है, इंपॉर्टेंट है, ठीक है। बताइए इसका उद्देश्य क्या है? इसका उद्देश्य है नेशनल पेंशन स्कीम की समीक्षा करना, इसको रिव्यू करना, ठीक है। क्या हो जाएगा आंसर? A option. देखें 133 अप्रैल 2023 में निम्नलिखित मध्य अमेरिकी देशों में से किसने क्रिप्टो फर्मों को लाइसेंस देने की पहल शुरू की? बताइए। इस कंट्री का नाम है El Salvador. Latin American countries देखना आप लोग, मैप खोलिए, उसमें दिख जाएगा आपको अल साल्वाडोर। देखें 134 अप्रैल 2023 में निम्नलिखित में से किस देश ने व्यापक पैमाने पर निवेश परियोजनाओं को आमंत्रित करने हेतु गोल्डन लाइसेंस पहल की शुरुआत की? मार्केट इस तरह का इनिशिएटिव लिया गया है बहरीन के द्वारा, ठीक है, बहरीन। इस तरह की लाइसेंस में जो भी ये लोकल इन्वेस्टर हैं या फिर फॉरेन इन्वेस्टर हैं, इन सभी को फैसिलिटीज़ प्रोवाइड की जाएंगी, ठीक है। देखें 135 अप्रैल 2023 में निम्नलिखित में से किस देश से अपने नागरिकों को सुरक्षित निकालने हेतु भारत सरकार द्वारा ऑपरेशन कावेरी शुरू किया गया था? ये इस तरह के क्वेश्चन तो बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। ये ऑपरेशन किया गया था सूडान में। देखें 136 अप्रैल 2023 में संघाई सहयोग संगठन यानी एससीओ, संघाई ये कॉपरेशन ऑर्गेनाइजेशन जो है, इनके रक्षा मंत्रियों की बैठक का आयोजन हुआ है। पूछा गया है कहाँ पे हुआ है? ये यहीं पे हुआ है, न्यू दिल्ली में, भारत में। होमवर्क है, जल्दी से बताइए एससीओ में कितने मेंबर हैं, जल्दी से, ठीक है। आठ हैं या फिर नौ हैं या फिर दस हैं। वन थर्टी सेवन किस तिथि को विश्व बौद्धिक संपदा दिवस मनाया गया? बौद्धिक संपदा यानी ये हो गया वर्ल्ड इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी डे, है ना। इसको ऑब्जर्व किया जाता है ट्वेंटी सिक्स अप्रैल को, ट्वेंटी सिक्स अप्रैल। देखिए वन थर्टी एट अप्रैल 2023 में किस ग्रह के विस्तृत अध्ययन हेतु यूरोपीय अंतरिक्ष एजेंसी द्वारा जूस मिशन प्रारंभ किया गया? मार्क करना इंपॉर्टेंट है। अभी आपने मून मिशन देखा था, आर्टेमिस देखा था ना, आर्टेमिस, आर्टेमिस टू। ये जूस मिशन प्रारंभ किया गया जुपिटर के लिए, ठीक है, बृहस्पति। चलिए नेक्स्ट कीजिए 139 अप्रैल 2023 में कम्बम पन्नीर थ्राचाई अंगूर को जीआई टैग प्रदान किया गया, यह किस राज्य से संबंधित है? इतना ही पूछ लिया कि ये ये क्या है, कम्बम पनीर पन्नीर थ्राचाई, कितना कठिन नाम है, ये अंगूर है। और इस नाम से आप हिमाचल प्रदेश तो कैंसिल ही कर देंगे, है ना, उत्तराखंड कैंसिल कर देंगे, बाकी इनमें खेल लेना अगर नहीं आता रहेगा तो। तमिलनाडु का है ये।
देखें लास्ट क्वेश्चन 140 है, अप्रैल 2023 में भारत एवं श्रीलंका के मध्य आयोजित स्लीनक्स 2023 क्या है ये? स्लीनक्स ठीक है, एक्सरसाइज है। एक्सरसाइज कैसी है? ये वायु है या फिर नौसेना है या फिर थल सेना है? ये नौसेना अभ्यास होता है, ठीक है, नौसेना नेवी एक्सरसाइज है। चलिए ठीक है, तो यहाँ पे टेस्ट नंबर फोर हम लोगों ने कंप्लीट कर लिया। टेस्ट नंबर फाइव में मिलेंगे। पढ़ते रहें मन से, रिवाइज करते रहें और खूब मेहनत करते रहें। मिलते हैं।